कर्नल कुछ छुपा रहे हैं। बहुत सी बातें इनसे उगलवानी होगी। बड़े चालाक इंसान हैं।
हम कल ही उसे हेडक्वार्टर के लिए रवाना कर देंगे।
सर मैं उन्हें हेडक्वार्टर लेकर जाऊंगा।
Don't worry, security.
मनुष्य के स्पंज समान फेफड़े हवा सोखने के लिए बने हैं, लेकिन कुछ लोग फेफड़ों को बीड़ी सिगरेट का धुआं सोखने के लिए इस्तेमाल करते हैं। एक आम धूम्रपान करने वाले व्यक्ति के फेफड़ों को अगर आप निचोड़ कर देखें तो इतनी मात्रा में आपको साल भर का कैंसर पैदा करने वाला टार मिलेगा। इतना टार आपको बीमार, बहुत बीमार बनाने के लिए काफी है।
कोहराम मूवी की कहानी शुरू होती है एक सेना अधिकारी यानी कि जैकी श्रॉफ की मौत के साथ शुरू होती है और इसे चंगेजी मुकेश ऋषि के नेतृत्व वाले एक आतंकवादी समूह का कार्य माना जाता है। कर्नल बलबीर सिंह सोढ़ी यानी कि अमिताभ बच्चन को इस मामले की जांच करने के लिए कहा जाता है और उन्हें पता चलता है कि मंत्री वीरभद्र सिंह डैनी डेंजोगपा इस साजिश में शामिल हैं। कर्नल सोढ़ी ने चंगेजी को मारने के प्रयास में अपनी मौत का मंचन किया है और मुंबई में दादा भाई देवराज देवराज हथौदा के रूप में रहना शुरू कर दिया है। मेजर अजीत आर्य यानी कि नाना पाटेकर को एक बंगाली की आड़ में भेजा जाता है। पत्रकार दादा भाई देवराज हथौड़ा की असली पहचान का पता लगाने के लिए आर्य को सच्चाई का पता चलने के बाद वो मंत्री को न्याय दिलाने और आतंकवादी समूह को समाप्त करने के लिए कर्नल सोढ़ी से हाथ मिलाता है और तब्बू को मेजर अजीत आर्य के प्यार में एक पुलिस अधिकारी के रूप में दिखाया गया है और जयाप्रदा को कर्नल सोढ़ी की पत्नी के रूप में दिखाया गया है। कोहराम मूवी सन 1999 की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है, जिसका निर्देशन मेहुल कुमार ने किया है। इसमें अन्य सहायक अभिनेताओं के साथ अमिताभ बच्चन, नाना पाटेकर, जयाप्रदा, डैनी डेंजोगपा, तब्बू और जैकी श्रॉफ हैं। यह बॉक्स ऑफिस पर औसत कमाई करने वाली थी। तो दोस्तों, इस फिल्म के निर्देशक हैं मेहुल कुमार और इसके लेखक हैं इकबाल दुरानी और इस फिल्म को निर्मित किया है अमिताभ बच्चन कॉरपोरेशन ने और इस फिल्म को अभिनीत किया है अमिताभ बच्चन, जयाप्रदा, नाना पाटेकर और पुनीत ने और इस फिल्म में संगीत दिया है दिलीप सेन और समीर सेन जी ने। यह मूवी रिलीज हुई थी 13 अगस्त 1999 को। देश भारत भाषा हिंदी। अगर इसके बजट की बात करें तो 11 करोड़ यानी कि यूएस 1.4 मिलियन के बजट पर यह मूवी तैयार हुई थी। अगर इसके बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात की जाए तो 16.8 करोड़ यानी कि यूएस 2.1 मिलियन की शुद्ध कमाई हुई थी।
तो दोस्तों, इस फिल्म ने किसने कौन सा रोल निभाया है तो आइए जानते हैं उनके बारे में। कर्नल बलबीर सिंह सोढ़ी यानी कि देवराज हथौड़ा दादा भाई के रूप में अमिताभ बच्चन हैं और मेजर अजीत आर्य बासु बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय बीबीसी के रूप में नाना पाटेकर हैं और जयाप्रदा नम्रता बी सोढ़ी के रूप में हैं। मेजर राठौर के रूप में जैकी श्रॉफ कैमियो हैं और डैनी डेंगोजपा मंत्री वीरभद्र सिंह के रूप में हैं और मुकेश ऋषि गफूर चंगेजी के रूप में हैं और इंस्पेक्टर किरण पाटेकर के रूप में तब्बू हैं और मुकुल देव मोंडी के रूप में हैं और कबीर बेदी ब्रिगेडियर के रूप में वेदी हैं और आयशा जुल्का स्वीटी के रूप में हैं और अवतार गिल पुलिस आयुक्त के रूप में हैं और वीरभद्र सिंह की बेटी के रूप में किशोरी गोडबोले हैं। उनकी फिल्म मृत्युदाता उन्नीस सौ सत्तानवे बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप होने के बाद निर्देशक मेहुल कुमार अमिताभ बच्चन के साथ एक बार फिर फिल्म बनाना चाहते थे। इन दोनों फिल्मों का निर्माण अमिताभ बच्चन कॉरपोरेशन ने किया था। यही है कि समय था जब उन्हें कोहराम पर विचार किया तो उसने घोषित मूल कलाकारों में डिम्पल कपाड़िया, अरशद वारसी और करिश्मा कपूर शामिल थे, जिनका कम कार्य शीर्षक ए वतन तेरे लिए था। हालांकि बाद में फिल्म करने के लिए तैयार हो गए। पहले ये फिल्म 6 अगस्त को रिलीज होने वाली थी, लेकिन फिर मेहुल कुमार ने इसे 13 अगस्त तक बढ़ा दिया। इसकी आलोचनात्मक स्वीकार्यताएं कोहराम को मिश्रित समीक्षाएं मिली हैं, लेकिन कुमार की पिछली फिल्म मृत्युदाता से बेहतर फिल्म मिली, जबकि रॉटेन टोमेटोज पर केवल 16 परसेंट उपयोगकर्ताओं ने इसे पसंद किया। समीक्षक अजय चतुर्वेदी ने इसे एक औसत फिल्म कहा है। उन्होंने कहा है कि जहां पहली छमाही अच्छी है, वहीं दूसरी छमाही को संपादित किया गया है, लेकिन फिल्म नाना पाटेकर के प्रशंसकों के लिए एक इलाज है। उन्होंने फिल्म में तब्बू के अभिनय की भी सराहना की है। अगर इसके बॉक्स ऑफिस की बात करें तो कोहराम ने बॉक्स ऑफिस पर 133 मिलियन की कमाई की, जबकि यूएस में इसका संग्रह सत्तर हज़ार दो सौ सत्तावन डॉलर था। इसने अंदरूनी हिस्सों में कुछ अच्छा प्रदर्शन किया, लेकिन ज़्यादा कुछ नहीं कर सका और अंत में एक औसत कमाई करने वाली घोषित हुई। इस फिल्म में गीत दिलीप सेन और समीर सेन की जोड़ी का संगीत है। नंबर एक, जय माता दी वे अम्बे बलिहारी, संजीवनी कुमार ने इसको गाया है। नंबर दो, पलकों को कलाम बना के तो मेरा नाम नहीं, अलका याग्निक और हरिहरन जी ने इसको गाया है। नंबर तीन, सतनाम वाहिगुरु, बाबा नानक दुखियाँ दे हाथ वे, किशन पाल सिंह और जाने मन जाने मन, लड़की टू नंबर वन, उदित नारायण और कविता कृष्णमूर्ति जी ने इसको गाया है। नंबर पाँच, पागल हुआ हुआ हुआ, शंकर महादेवन और जसपिंदर सिंह नरूला ने इसको गाया है। नंबर छः, इश्क माशूका है ये ज़िंदगी तुम हो इस पे सौदा, सुदेश भोसले और अमित कुमार जी ने इसको गाया है। नंबर सात, लड़की लड़की हो लड़की, अलका याग्निक और अवनीत जी ने इसको गाया है। हम हैं बनारस के भैया, सुदेश भोसले और अमित कुमार जी ने इसको गाया है। तो दोस्तों, कोहराम मूवी का निर्देशन मेहुल कुमार जी ने किया है। तो मेहुल कुमार मोहम्मद इब्राहिम बलोच या बलोच जन्म उन्नीस सौ उनचास, जिसे मेहुल कुमार के नाम से जाना जाता है, बॉलीवुड में एक भारतीय फिल्म निर्माता और लेखक हैं। तिरंगा उन्नीस सौ बानवे में और क्रांतिवीर उन्नीस सौ तिरानवे और कोहराम 1999 फिल्मों के निर्देशन के लिए जाना जाता है। उनकी अन्य कृतियों में मृत्युदाता उन्नीस सौ सत्तानवे और कितने दूर कितने पास 2002 के साथ साथ कई गुजराती फिल्में शामिल हैं। मेहुल कुमार मोहम्मद इब्राहिम बलूच 1 जुलाई उन्नीस सौ उनचास को इनका जन्म जामनगर बॉम्बे राज्य भारत में हुआ था। मातृ संस्थान बॉम्बे विश्वविद्यालय व्यवसाय फिल्म निर्माता और लेखक और पत्रकार हैं। इसने अपने जीवन की शुरुआत 1977 से वर्तमान समय तक इनके तीन बच्चे हैं। अगर इनके हम प्रारंभिक जीवन की बात करें तो मेहुल कुमार का जन्म उन्नीस सौ उनचास में गुजरात के जामनगर शहर में एक मकरानी बलूच परिवार में मोहम्मद बलूच के रूप में हुआ था। बॉम्बे विश्वविद्यालय से स्नातक होने के बाद उन्होंने 1970 के दशक की शुरुआत में एक पत्रकार के रूप में शुरुआत की और जिसमें फिल्म समीक्षा लिखना शामिल था। इसके बाद वे गुजराती थिएटर में काम करने चले गए। अगर हम इनके फिल्मी करियर की बात करें तो इन्होंने फिल्मों में उनका पहला काम चंद्रकांत संगनी के सहायक निर्देशक के रूप में और फिर आमिर खान के पिता ताहिर हुसैन के साथ था। उन्होंने गुजराती कॉमेडी चंदू जमादार 1977 के साथ अपने निर्देशन की शुरुआत की, जो दादा कोंडके की बेहद सफल लोकप्रिय मराठी कॉमेडी पांडु हवलदार 1975 की रीमेक थी। हालांकि यह कुमार की 1977 की द्विभाषी हिंदी गुजराती फिल्म जन्म जन्म ना साथ गुजराती फिर फिर जन्म लेंगे हम हिंदी थी, जिसे ताहिर हुसैन ने निर्मित किया था, जिसे पहली बार पहचान मिली थी। अपनी सफलता के बाद कुमार ने इन वर्षों में 18 सफल गुजराती फिल्मों का निर्देशन किया है। कुमार ने फिर अपनी दूसरी हिंदी परियोजना अनोखा बंधन उन्नीस सौ बयासी बनाई है। इसके बाद उन्होंने धर्मेंद्र, जितेंद्र और अनिल कपूर, मीनाक्षी शेषाद्री और शबाना आजमी, माधुरी दीक्षित और शत्रुघ्न सिन्हा, महमूद और फिरोज खान जैसे अभिनेताओं के साथ फिल्मों का निर्देशन किया है। इसके बाद कुमार की blockbuster golden jubilee hit market dam तक उन्नीस सौ सत्तासी आई, जिसमें राजकुमार गोविंदा और फराह ने अभिनय किया है। 1990 के दशक में जंगबाज, नफरत की आंखें और बंदूक टू बैक फिल्मों की एक श्रृंखला का अनुसरण किया गया है। 1990 के दशक में उन्होंने राजकुमार और नाना पाटेकर अभिनीत तिरंगा उन्नीस सौ बानवे जैसी व्यावसायिक रूप से सफल फिल्में बनाई है। इसके बाद बम्बई दंगे पर आधारित क्रांतिवीर उन्नीस का अनुसरण किया है। क्रांतिवीर बॉक्स ऑफिस पर हिट रही, जिसमें नाना पाटेकर ने अपने प्रदर्शन के लिए राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार जीता है और कुमार ने तब ABCL की पहली फिल्म मृत्युदाता उन्नीस सौ सत्तानवे का निर्देशन किया, जो पाँच साल बाद अमिताभ बच्चन की वापसी वाली फिल्म थी, लेकिन यह बॉक्स ऑफिस पर असफल रही। उन्होंने कोहराम 1999 में नाना पाटेकर और अमिताभ बच्चन को एक साथ लाया। हालांकि यह व्यावसायिक रूप से भी असफल रही, लेकिन इसे इसके प्रमुख अभिनेताओं के प्रदर्शन के लिए याद किया जाता है। इसके बाद उन्होंने कितने दूर कितने पास 2002 बनाई, जिसने अच्छा प्रदर्शन किया। उनकी अगली फिल्म जागो 2004 में एक व्यावसायिक जीवन की घटना पर आधारित थी और भारत में बलात्कार के बारे में जागरूकता बढ़ाने वाली पहली फिल्म में से एक थी। उनकी आखिरी फिल्म क्रांतिवीर द रिवोल्यूशन थी। 2010 में उनकी बेटी जहान बलोच ने मुख्य भूमिका निभाई और क्रांतिवीर की अगली कड़ी थी। उन्होंने अपनी कुछ फिल्में जैसे तिरंगा, क्रांतिवीर, कोहराम और जागो का निर्माण भी किया है। फिल्म परियोजनाओं पर कुमार के साथ काम करने और सहयोग करने वाले अन्य अभिनेताओं में डिम्पल कपाड़िया, नसीरुद्दीन शाह, अक्षय कुमार, रवीना टंडन और करिश्मा कपूर जैसी हस्तियां शामिल हैं। अगर हम इनके निजी जीवन और परिवार की बात करें तो कुमार जामनगर में मेहुल सिनेमैक्स चलाते हैं, जो उनकी production company Mehul entertainment private limited के स्वामित्व में है। उनके भाई हुसैन बलूच गुजराती सिनेमा में एक फिल्म निर्देशक हैं और उन्होंने कुमार के साथ उनकी कई फिल्मों में भी काम किया है। कुमार की बेटी जहान बलोच क्रांति का क्रांतिवीर की अगली कड़ी क्रांतिवीर द रेवोल्यूशन 2010 में मुख्य भूमिका में दिखाई दी। वो पहले उनकी फिल्मों में एक बाल अभिनेत्री के रूप में दिखाई दी थी। अपने सेफ पति के साथ प्रिंस एडवर्ड आइलैंड में रहने के बाद अब एक फिल्म निर्माता के रूप में काम करते हुए एक बेकरी चलाती हैं। उनके बेटे जोहेब मोहम्मद बलोच ने कुमार को फिल्मों में निर्देशन के रूप में सहायता प्रदान की। उनकी एक और बेटी शमीम खान हैं, जो एक कॉस्ट्यूम डिजाइनर हैं और एक भाई प्रोडक्शन मैनेजर मोहम्मद बलूच हैं। दोनों ने कुमार के साथ उनकी फिल्मों में काम किया है। परिवार अपने उपनाम के लिए बलोच की असामान्य वर्तनी का उपयोग करता है, जिसे आमतौर पर बलूच के रूप में लिखा जाता है। क्रांतिवीर को मेहुल कुमार जी ने निर्देशित किया है। उन्नीस सौ चौरानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन क्राइम फिल्म है। इस फिल्म में नाना पाटेकर, डिम्पल कपाड़िया और अग्नि अग्निहोत्री, ममता कुलकर्णी और डैनी डेंगोजपा और परेश रावल हैं। यह वर्ष की तीसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म बन गई। इसके अतिरिक्त तीन स्टार स्क्रीन पुरस्कार, चार फिल्म फेयर पुरस्कार और एक राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार इस फिल्म ने जीता है। इस फिल्म को तेलुगु में पुण्य भूमिना देशम उन्नीस में और कन्नड़ में पैरोडी 2007 के रूप में बनाया गया था। क्रांतिवीर की अगली कड़ी क्रांतिवीर द रेवोल्यूशन 2010 के रूप में जारी की गई थी। यह बॉक्स ऑफिस इंडिया के अनुसार यह बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर थी। इसकी कहानी शुरू होती है प्रताप तिलक यानी कि नाना पाटेकर एक स्वतंत्रता सेनानी भीष्म नारायण तिलक के पोते हैं। प्रताप जुआ खेलना शुरू कर देता है और इससे भीष्म नारायण की मृत्यु हो जाती है। प्रताप की मां दुर्गा देवी फरीदा जलाल इस सबसे क्रुद्ध होकर उसे गांव छोड़कर चले जाने के लिए कहती है। प्रताप मुंबई आता है और जहां वो चाल मालिक लक्ष्मीनाथ परेश रावल के बेटे अतुल अग्निहोत्री की जान बचाता है। लक्ष्मीकांत ने प्रताप को अपने साथ रखने का फैसला किया। जब वे बड़े होते हैं तो अतुल को ममता कुलकर्णी से प्यार हो जाता है, जो योगराज यानी कि टीनू आनंद की एक बिल्डर की बेटी हैं। प्रेस रिपोर्टर मेघा दीक्षित पर हंसता रहता है। प्रताप डिम्पल कपाड़िया जो चाल में रहता है और अखबारों में इसके बारे में लिखकर अन्याय से लड़ता रहता है। प्रताप लोगों को दूसरे की मदद के लिए इंतजार करने के बजाय मजबूत बनाना और खुद के लिए लड़ना सिखाता है। चतुर सिंह चित्ता यानी कि डैनी डेंगोचपा एक योगराज और रिसॉर्ट बनाने की योजना बनाते हैं और उस जगह पर वे सांप्रदायिक दंगों की व्यवस्था करते हैं। सामूहिक हत्याएं और लोगों के घर जलाना लक्ष्मीकांत की हत्या चतुर सिंह चिता ने की थी। प्रताप को तब पता चलता है कि वो मेघा के माता-पिता की हत्या चतुर सिंह चिता ने ही की थी और उसके साथ बलात्कार किया था। वो उससे शादी का प्रस्ताव रखता है और ममता और पिता का घर छोड़कर अतुल के घर आती है। प्रताप भ्रष्ट मंत्री यानी कि न्यायाधीश और पुलिस अधिकारियों को मारता है और उसे पकड़ लिया जाता है और उसे मौत तक फांसी पर लटकाने के आदेश दिए जाते हैं। चतुर सिंह चिता प्रताप को मारने की योजना बनाता है, लेकिन प्रताप के हाथों मारा जाता है। यह कहानी एक बहादुर व्यक्ति की है जो अन्याय का सामना करने का फैसला करता है और इसके लिए अपनी जान देने को तैयार है। प्रताप की कोशिश की जाती है और उसे फांसी की सज़ा सुनाई जाती है। अंतिम समय में उसे फांसी दिए जाने से पहले एक वकील घटनास्थल पर यह सूचित करता है कि प्रताप को राष्ट्रपति द्वारा क्षमा कर दिया गया है। इंडियन एक्सप्रेस ने लिखा है कि नाना पाटेकर जो बॉलीवुड में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता होने का दावा करते हैं, क्रांतिवीर को देखने का मुख्य कारण है। समीक्षा के आगे कपाड़िया और राह रावल सहित मजबूत सहायक कलाकारों का उल्लेख किया गया है। कोहराम मूवी में अमिताभ बच्चन जी ने अपने रोल को बखूबी प्ले किया है। तो आइए जानते हैं अमिताभ बच्चन जी के बारे में। अमिताभ बच्चन जी का जन्म 11 अक्टूबर 1942 को एक भारतीय अभिनेता, फिल्म निर्माता, टेलीविज़न होस्ट, सामयिक पार्श्व गायक और पूर्व राजनीतिज्ञ हैं, जिन्हें हिंदी सिनेमा में उनके काम के लिए जाना जाता है। उन्हें भारतीय सिनेमा के इतिहास में सबसे प्राचीन, सबसे प्रभावशाली अभिनेताओं में से एक माना जाता है। 1970 और 1980 के दशक के दौरान वो एक भारतीय फिल्म परिदृश्य में सबसे प्रभावशाली अभिनेता थे। फ्रांसीसी निर्देशक फ्रैंकोइस टू ने उन्हें वन मैन इंडस्ट्री का मैन कहा गया है। इनका जन्म 1942 में इलाहाबाद में हिंदी कवि हरिवंश राय बच्चन और उनकी पत्नी सामाजिक कार्यकर्ता तेजी बच्चन के यहाँ हुआ था। उन्होंने शेरवुड कॉलेज नैनीताल और किरोड़ीमल कॉलेज दिल्ली विश्वविद्यालय से शिक्षा प्राप्त की है। उनकी फिल्मी करियर उन्नीस सौ उनहत्तर में मृणाल सेन की फ़िल्म भुवन सोम से एक आवाज़ कथाकार के रूप में शुरू हुआ। उन्होंने अपनी पहली बार 1970 के दशक की शुरुआत में जंजीर, दीवार और शोले जैसी फ़िल्मों के लिए लोकप्रियता हासिल की है और उन्होंने हिंदी फ़िल्मों में उनकी ऑन स्क्रीन भूमिकाओं के लिए उन्हें भारत का यंगी यंग मैन करार दिया गया है। के रूप में संदर्भित बॉलीवुड के शहंशाह उनकी 1988 की फ़िल्म शहंशाह के संदर्भ में शादी का महानायक हिंदी के लिए the greater actor of the century, star of the millennium या बीबी बिग बॉस या तब से 200 से अधिक भारतीय फ़िल्मों में दिखाई दिए हैं। पाँच दशकों से अधिक के करियर में अपने करियर में कई पुरस्कारों जीते हैं, जिसमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के रूप में चार राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार, आजीवन उपलब्धि पुरस्कार के रूप में दादा साहेब फाल्के पुरस्कार और अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म समारोह और पुरस्कार समारोहों में कई पुरस्कार शामिल हैं। उन्होंने 16 जीता है। फिल्म फेयर पुरस्कार और फिल्म फेयर में किसी भी प्रमुख अन्य श्रेणी में सबसे अधिक नामांकित कलाकार हैं, जिसमें कुल मिलाकर बयालीस नामांकन हैं। अभिनय के अलावा अभिषेक बच्चन इनके बेटे हैं और अमिताभ बच्चन ने पार्श्व गायक, फ़िल्म निर्माता और टेलीविज़न प्रस्तुतकर्ता के रूप में काम किया है। उन्होंने गेम शो कौन बनेगा करोड़पति, गेम शो फ्रेंचाइजी के भारत के संस्करण who wants to be our millionaire के कई सीज़न की मेजबानी की है। उन्होंने 1980 के दशक में कुछ समय के लिए राजनीति में भी प्रवेश किया है। भारत सरकार ने उन्हें कला में उनके योगदान के लिए उन्नीस सौ चौरासी में पद्मश्री 2001 में पद्म विभूषण और 2015 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया है। फ्रांस सरकार ने उन्हें सिनेमा और उससे आगे की दुनिया में उनके असाधारण करियर के लिए 2007 में अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान Knight of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया है। अमिताभ बच्चन ने एक हॉलीवुड फ़िल्म बाज लुहरमन की द ग्रेट गैट्सबी 2013 में भी अभिनय किया है, जिसमें उन्होंने एक गैर भारतीय यहूदी चरित्र मेयर वेल साइहम की भूमिका निभाई है। भारतीय उपमहाद्वीप से परे उन्होंने अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका, पूर्व अफ्रीका और मॉरिशस, मध्य पूर्व, विशेष रूप से संयुक्त अरब अमीरात और मिस्र, यूनाइटेड किंगडम सहित बाजारों में दक्षिण एशियाई डायस्पोरा के साथ साथ अन्य लोगों का एक बड़ा विदेशी अधिग्रहण किया है। रूस, कैरिबियन।
गुयाना, सूरीनाम और त्रिनिदाद और टोबैगो, ओनिसो, फ्रीजी, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, कनाडा और संयुक्त राज्य अमेरिका है। अगर इनके हम प्रारंभिक जीवन की बात करें तो अब अमिताभ बच्चन का जन्म 11 अक्टूबर 1942 को इलाहाबाद में हिंदी कवि हरिवंश राय बच्चन और सामाजिक कार्यकर्ता तेजी बच्चन के यहाँ हुआ था। हरिवंश राय बच्चन एक अवधी हिंदू कायस्थ थे जो अवधी हिंदी और उर्दू में धारा प्रवाह थे। हरिवंश राय के पूर्व पूर्वज भारत के वर्तमान उत्तर प्रदेश राज्य के प्रतापगढ़ जिले के रानीगंज तहसील के बापूपट्टी नामक गांव से आए हुए थे। तेजी बच्चन एक पंजाबी थे। लायलपुर पंजाब ब्रिटिश भारत वर्तमान फैसलाबाद पंजाब पाकिस्तान से सिख खत्री बच्चन का एक छोटा भाई अजिताभ है, वो उसे पाँच साल छोटा है। अमिताभ बच्चन के माता पिता शुरू में उनका इनका नाम इकलाब क्रांति के रूप में हिंदुस्तानी रखे जा रहे थे, जो कि भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान लोकप्रिय रूप से इस्तेमाल किए गए। इंकलाब जिंदाबाद, जो अंग्रेजी में long of live the revolution के रूप में अनुवाद करता है, से प्रेरित है। अमिताभ बच्चन नाम उनके पिता को कवि सुमित्रा नंदन पंत ने सुझाया था, हालांकि उनका उपनाम श्रीवास्तव था। अमिताभ बच्चन के पिता जिन्होंने जाति व्यवस्था का विरोध किया था, बच्चन ने बोलचाल की हिंदी में बच्चे की तरह अपनाया था, जिसके तहत उन्होंने अपने सभी कार्यों को प्रकाशित किया है। जब उनके पिता उन्हें एक स्कूल में भर्ती कराना चाहते थे तो उन्होंने और बच्चन की मां ने फैसला किया कि परिवार का नाम श्रीवास्तव के बजाय बच्चन होना चाहिए। इसी अंतिम नाम के साथ अमिताभ बच्चन ने फिल्मों में शुरुआती की और अन्य सभी व्यवहारिक उद्देश्यों के लिए इस्तेमाल किया। बच्चन अपने तत्काल परिवार के लिए उपनाम बनाए गए। बच्चन के पिता की मृत्यु 2003 में और उनकी माता की मृत्यु 2007 में हुई थी। बच्चन की माध्यमिक शिक्षा इलाहाबाद में लड़कों के हाई स्कूल और कॉलेज और नैनीताल में शेरवुड कॉलेज में हुई थी। उन्होंने दिल्ली विश्वविद्यालय में किरोड़ीमल कॉलेज से पढ़ाई की। उन्होंने उन्नीस सौ बासठ में किरोड़ीमल कॉलेज से विज्ञान स्नातक की उपाधि स्थापित की। जब बच्चन ने अपनी पढ़ाई पूरी की तो उनके पिता पृथ्वीराज कपूर के संपर्क में आए, जो पृथ्वीराज थिएटर के संस्थापक और कपूर के पितामह थे। अभिनय परिवार ये देखने के लिए कि क्या उनके कोई उद्घाटन हैं, लेकिन कपूर ने कोई प्रोत्साहन नहीं दिया। अमिताभ बच्चन बनने से पहले राजीव गांधी और संजीव गांधी के मित्र थे। वो नई दिल्ली में अपने आवास के दौरान उनके साथ समय बिताते थे। बच्चन का परिवार राजनेताओं के नेहरू गांधी परिवार के बहुत करीबी था। जब सोनिया गांधी अपनी शादी से पहले इटली में पहली बार भारत आई तो बच्चन ने तेरह फरवरी उन्नीस सौ अड़सठ को पालम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर उनका स्वागत किया था।
उन्होंने बच्चन के घर पर अपने माता-पिता के साथ 48 दिन बिताए। बच्चन ने ऑल इंडिया रेडियो दिल्ली के लिए एक यूजी रीडर के रूप में एक भूमिका के लिए आवेदन किया था, लेकिन ऑडियंस में विफल। कोलकाता में बर्ड एंड कंपनी के लिए व्यावसायिक कार्यकारी बन गए और अपना फिल्मी करियर शुरू किया। अपने थिएटर में काम किया। ऐसा माना जाता है कि अमिताभ बच्चन के करियर की पसंद में उनकी मां का कुछ प्रभाव हो सकता है, क्योंकि उन्होंने हमेशा इस बात पर जोर दिया कि उन्हें स्टेज स्टेज लेना चाहिए। अगर इनके हम फिल्मी करियर की बात करें तो इन्होंने अपने मृणाल सेन की राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता फिल्म भुवन सोम में एक आवाज़ कथाकार के रूप में अपनी फिल्म की शुरुआत की। ख्वाजा अहमद अब्बास द्वारा निर्देशित और उत्पल दत्त, अनवर अली, हास्य अभिनेता महमूद के भाई मधु और जलाल आगा द्वारा निर्देशित फिल्म सात हिंदुस्तानी में उनकी अभिनय भूमिका सात पात्रों में की गई थी। कोहराम मूवी में नाना पाटेकर जी ने अपने रोल को बखूबी प्ले किया है। तो आइए जानते हैं नाना पाटेकर जी के बारे में। भारतीय फिल्मों के अभिनेता हैं वो, लेखक और निर, फिल्म निर्माता भी हैं। नाना पाटेकर हिंदी फिल्मों के मशहूर अभिनेता माने जाते हैं। उनके अभिनय के साथ सभी कायल हैं और यही कारण है कि उन्हें आज तक कई बार राष्ट्रीय पुरस्कार और फिल्म फेयर पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है और उन्हें पद्मश्री सम्मान भी मिल चुका है। वह इंडस्ट्री में अपने डायलॉग को बोलने की स्टाइल को लेकर काफ़ी मशहूर हैं। उनके अभिनय के दीवाने आपको हर आयु वर्ग के मिल जाएंगे। नाना पाटेकर का जन्म मुरुड जंजीरा रायगढ़ महाराष्ट्र में हुआ था। उनके पिता का नाम दिनकर पाटेकर और उनकी मां का नाम संजाबाई नाना पाटेकर है। नाना पाटेकर की पढ़ाई sir J J institute of applied art Mumbai से हुई थी। नाना पाटेकर की शादी नीलाकांति पाटेकर से हुई है, लेकिन बाद में उनका तलाक हो गया था। उनका एक लड़का भी है जिसका नाम मल्हार है। अगर हम इनके फिल्मी करियर की बात करें तो नाना पाटेकर ने करियर की शुरुआत फिल्म गमन से हुई थी, लेकिन इंडस्ट्री में उन्हें फिल्म परिंदा से नोटिस किया गया है, जिसमें उन्होंने खलनायक की भूमिका अदा की थी। इस फिल्म में उनके अभिनय के लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता का राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार और सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता का फिल्म फेयर पुरस्कार भी दिया गया है। इसके बाद उन्होंने कई अच्छी फिल्मों में भी काम किया है और अपने अभिनय का लोहा मनवाया। क्रांतिवीर, खामोशी, यशवंत, अब तक छप्पन, अपहरण, वेलकम, राजनीति उनकी प्रमुख फिल्मों में से एक हैं। 2008 में फिल्म एक्ट्रेस तनुश्री दत्ता ने नाना पाटेकर पर film horn okay play S S के सेट पर यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया था। मार्च 2008 में उन्होंने सिनेटा और सिने और टीवी कलाकार एसोसिएशन के साथ शिकायत दायर की, लेकिन उस दौरान कोई कार्रवाई नहीं की गई। 10 साल बाद एक बार फिर तनुश्री ने वर्ष 2018 में इस मुद्दे को उठाया, जिससे पूरे बॉलीवुड से उन्हें सपोर्ट मिल गया। तो वहीं नाना पाटेकर ने तनुश्री के ऊपर मानहानि का मुकदमा दायर किया।
डैनी डेंजोगपा ने गुम कोहराम मूवी में अपने रोल को बखूबी प्ले किया है। तो डैनी डेंगोजपा हिंदी फ़िल्मों के मशहूर अभिनेता हैं। हिंदी फ़िल्मों के साथ उन्होंने नेपाली, तेलुगु और तमिल फ़िल्मों में भी काम किया है। उन्होंने हॉलीवुड फ़िल्मों में भी काम किया है। डैनी को पद्मश्री सम्मान भी मिल चुका है। वे अपने खलनायक और सहायक अभिनेता के किरदारों के लिए जाने जाते हैं। उन्होंने कई फ़िल्मों में अपनी खलनायकी से लोगों को दिलों में दहशत पैदा की है। डैनी का जन्म सिक्किम में एक बौद्ध परिवार में हुआ था। डैनी की शुरुआती पढ़ाई सिक्किम से हुई है। इसके बाद की पढ़ाई उन्होंने बिरला विद्या मंदिर और सेंट जोसेफ कॉलेज दार्जिलिंग से की है। डैनी ने film and television institute of India Pune से एक्टिंग के गुर सीखे हैं। डैनी की शादी गावा डेंजगोपा से हुई है। उनके दो बच्चे भी हैं, रीजनिंग डेंगोजपा और पेमा डेंजगोपा। अगर इनके हम फिल्मी करियर की बात करें तो उनके फिल्मी करियर की शुरुआत फ़िल्म ज़रूरत से हुई थी, लेकिन फ़िल्म मेरे अपने में उनके सकारात्मक भूमिका निभाई गई है। उन्होंने पहली बार प्रमुख नकारात्मक भूमिका फ़िल्म धुंध में निभाई थी। इसके बाद वे कई फ़िल्मों में दिखाई दिए और उनके अभिनय का कमाल सभी ने देखा। आलोचकों और जनता ने हमेशा से ही उनकी सराहना की है। फ़िल्म घातक में उनके द्वारा निभाया गया किरदार कृत्या आज भी लोगों को भुलाए नहीं भूलता। कोहराम मूवी में तब्बू जी ने अपने रोल को बखूबी प्ले किया है। तो आइए जानते हैं तब्बू जी के बारे में। तब्बू हिंदी फ़िल्मों की मशहूर अभिनेत्री हैं। वे मुख्य रूप से हिंदी फ़िल्मों में अभिनय करती हैं। इसके अलावा उन्होंने अंग्रेजी, तेलुगु, तमिल और मलयालम, मराठी और बंगाली फ़िल्मों में भी काम किया है। उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का दो बार राष्ट्रीय और छः बार फिल्मफेयर पुरस्कार भी मिल चुका है और उन्हें भारत सरकार की तरफ़ से पद्मश्री सम्मान से भी सम्मानित किया जा चुका है। वे भारत की निपुण अभिनेत्रियों में से एक मानी जाती हैं। वे मीडिया से दूरी बनाकर रखती हैं और अपने निजी जीवन को किसी से ज़्यादा ज़ाहिर नहीं करती हैं। तब्बू का जन्म हैदराबाद, आंध्र प्रदेश में हुआ था। उनके पिता का नाम जमाल हाशमी और माँ का नाम रिजवाना है। उनकी एक बड़ी बहन है जिनका नाम फराज नाज है। वे हिंदी फ़िल्मों की मशहूर अभिनेत्री रही हैं। तब्बू ने शादी नहीं की है। तब्बू की पढ़ाई सेंट एस स्कूल हैदराबाद से हुई थी। इसके बाद तब्बू मुंबई आ गई, जहां उन्होंने सेंट जेवियर्स कॉलेज से दो साल तक पढ़ाई की और अपने फिल्मी करियर की शुरुआत 1980 में आई फ़िल्म बाज़ार में उनका छोटा सा किरदार था और उस वक्त उनकी उम्र काफ़ी कम थी। उन्होंने अभिनेत्री के तौर पर उनकी पहली तेलुगु फ़िल्म कुली नंबर वन थी। मुख्य अभिनेत्रियों के तौर पर उनकी पहली फ़िल्म हिंदी फ़िल्म रही पहला पहला प्यार। इसके बाद आई फ़िल्म विजयपथ, जिसके लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ नवोदित अभिनेत्री का फिल्म फेयर पुरस्कार भी मिला है। इसके बाद उनकी कई फ़िल्में आई जिसके लिए उन्हें आलोचकों के साथ साथ दर्शकों से भी खूब वाहवाही मिली है। इसमें माचिस, विरासत, हुतुतु, अस्तित्व, चांदनी बार, दे दे प्यार दे, दृश्यम और हैदर प्रमुख है। जया प्रदा जी ने कोहराम मूवी में अपना रोल बखूबी निभाया है। उनके द्वारा लोगों ने काफ़ी प्रशंसाएँ मिली हैं उनको। तो जया प्रदा जी ने हिंदी सिनेमा की एक सफल हीरोइन रही हैं। जया कई सफल फ़िल्मों में भी काम कर चुकी हैं। उन्नीस सौ चौरानबे में जया ने अपने करीबी एन टी रामा राव के कहने पर तेलुगु देशम पार्टी ज्वाइन की थी, लेकिन वे बाद इसे छोड़कर यूपी चली आई और समाजवादी पार्टी ज्वाइन करके यूपी के रामपुर से दो बार सांसद बनी हैं। हाल ही में उन्होंने बीजेपी ज्वाइन की है और फिर रामपुर से चुनाव मैदानी में हैं। वो लगातार समाजवादी नेता आज़म खान के बयानों के कारण सुर्खियों में भी हैं। इसके अलावा वो उन्नीस सौ अट्ठानबे से 2004 तक राज्यसभा सदस्य भी रह चुकी हैं। जया प्रदा का जन्म 3 अप्रैल उन्नीस सौ बासठ को आंध्र प्रदेश के राजमुंद्री में हुआ था। उनके पिता कृष्ण राव तेलुगु सिनेमा से जुड़े हुए थे, जबकि उनकी मां एक गृहिणी हैं। अगर हम इनके फिल्मी करियर की बात करें तो जया बच्चन ने ही डांस करने में माहिर थी। वो एक बार जब वह अपने स्कूल में वार्षिक शौक में डांस कर रही थी, तभी वहां पधारे एक फिल्म डायरेक्टर की नज़र उन पर पड़ी और उन्होंने जया को अपनी तेलुगु फिल्म भूमिका कोसम में एक थ्री मिनट का टाइम डांस नंबर ऑफर किया। यह वही है फिल्मी करियर की शुरुआत हुई। उन्होंने कई तेलुगु, तमिल, कन्नड़ और हिंदी फिल्मों में भी काम किया है। जया ने उन्नीस सौ छियासी में प्रोड्यूसर श्रीकांत नहाता से शादी की है, जो कि पहले से ही शादीशुदा थे और तीन बच्चों के पिता थे। ये शादी उस समय काफ़ी चर्चा में रही थी। फिल्मों से संबंधित कई अवार्डों के साथ साथ जया को तीन बार फिल्म फेयर पुरस्कार और अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका है। सोढ़ी यानी कि अमिताभ बच्चन को इस मामले की जांच करने के लिए कहा जाता है और उन्हें पता चलता है कि मंत्री वीरभद्र सिंह डैनी डेंजोगपा इस साजिश में शामिल हैं। कर्नल सोढ़ी ने चंगेजी को मारने के प्रयास में अपनी मौत का मंचन किया है और मुंबई में दादा भाई देवराज हथौदा के रूप में रहना शुरू कर दिया है। मेजर अजीत आर्य यानी कि नाना पाटेकर को एक बंगाली की आड़ में भेजा जाता है। पत्रकार दादा भाई देवराज हथौड़ा की असली पहचान का पता लगाने के लिए आर्य को सच्चाई का पता चलने के बाद वो मंत्री को न्याय दिलाने और आतंकवादी समूह को समाप्त करने के लिए कर्नल सोढ़ी से हाथ मिलाता है और तब्बू को मेजर अजीत आर्य के प्यार में एक पुलिस अधिकारी के रूप में दिखाया गया है और जयाप्रदा को कर्नल सोढ़ी की पत्नी के रूप में दिखाया गया है।
कोहराम मूवी सन 1999 की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फ़िल्म है, जिसका निर्देशन मेहुल कुमार ने किया है। इसमें अन्य सहायक अभिनेताओं के साथ अमिताभ बच्चन, नाना पाटेकर, जयाप्रदा, डैनी डेंजोंगपा, तब्बू और जैकी श्रॉफ हैं। यह बॉक्स ऑफ़िस पर औसत कमाई करने वाली थी। तो दोस्तों, इस फ़िल्म के निर्देशक हैं मेहुल कुमार और इसके लेखक हैं इकबाल दुरानी और इस फ़िल्म को निर्मित किया है अमिताभ बच्चन कॉरपोरेशन ने और इस फ़िल्म को अभिनीत किया है अमिताभ बच्चन, जयाप्रदा, नाना पाटेकर और पुनीत ने और इस फ़िल्म में संगीत दिया है दिलीप सेन और समीर सेन जी ने। यह मूवी रिलीज़ हुई थी 13 अगस्त 1999 को, देश भारत भाषा हिंदी। अगर इसके बजट की बात करें तो 11 करोड़ यानी कि यूएस 1.4 मिलियन के बजट पर यह मूवी तैयार हुई थी। अगर इसके बॉक्स ऑफ़िस कलेक्शन की बात की जाए तो 16.8 करोड़ यानी कि यूएस 2.1 मिलियन की शुद्ध कमाई हुई थी। तो दोस्तों, इस फ़िल्म ने किसने कौन सा रोल निभाया है तो आइए जानते हैं उनके बारे में। कर्नल बलबीर सिंह सोढ़ी यानी कि देवराज हथौड़ा दादा भाई के रूप में अमिताभ बच्चन हैं और मेजर अजीत आर्य बासु बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय बीबीसी के रूप में नाना पाटेकर हैं और जयाप्रदा नम्रता बी सोढ़ी के रूप में हैं। मेजर राठौर के रूप में जैकी श्रॉफ कैमियो हैं और डैनी डेंगोजपा मंत्री वीरभद्र सिंह के रूप में हैं और मुकेश ऋषि गफूर चंगेजी के रूप में हैं और इंस्पेक्टर किरण पाटेकर के रूप में तब्बू हैं और मुकुल देव मोंडी के रूप में हैं और कबीर बेदी ब्रिगेडियर के रूप में वेदी हैं और आयशा जुल्का स्वीटी के रूप में हैं और अवतार गिल पुलिस आयुक्त के रूप में हैं और वीरभद्र सिंह की बेटी के रूप में किशोरी गोडबोले हैं। उनकी फ़िल्म मृत्युदाता उन्नीस सौ सत्तानवे बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप होने के बाद निर्देशक मेहुल कुमार अमिताभ बच्चन के साथ एक बार फिर फ़िल्म बनाना चाहते थे। इन दोनों फ़िल्मों का निर्माण अमिताभ बच्चन कॉरपोरेशन ने किया था। यही है कि समय था जब उन्हें कोहराम पर विचार किया तो उसने घोषित मूल कलाकारों में डिम्पल कपाड़िया, अरशद वारसी और करिश्मा कपूर शामिल थे, जिनका कम कार्य शीर्षक ए वतन तेरे लिए था। हालाँकि बाद में फ़िल्म करने के लिए तैयार हो गए। पहले ये फ़िल्म 6 अगस्त को रिलीज़ होने वाली थी, लेकिन फिर मेहुल कुमार ने इसे 13 अगस्त तक बढ़ा दिया। इसकी आलोचनात्मक स्वीकार्यताएँ कोहराम को मिश्रित समीक्षाएँ मिली हैं, लेकिन कुमार की पिछली फ़िल्म मृत्युदाता से बेहतर फ़िल्म मिली, जबकि राटेन टोमेटोज पर केवल 16 परसेंट उपयोगकर्ताओं ने इसे पसंद किया। समीक्षक अजय चतुर्वेदी ने इसे एक औसत फिल्म कहा है। उन्होंने कहा है कि जहां पहली छमाही अच्छी है, वहीं दूसरी छमाही को संपादित किया गया है, लेकिन फिल्म नाना पाटेकर के प्रशंसकों के लिए एक इलाज है। उन्होंने फिल्म में तब्बू के अभिनय की भी सराहना की है। अगर इसके बॉक्स ऑफिस की बात करें तो कोहराम ने बॉक्स ऑफिस पर 133 मिलियन की कमाई की, जबकि यूएस में इसका संग्रह सत्तर हज़ार दो सौ सत्तावन डॉलर था। इसने अंदरूनी हिस्सों में कुछ अच्छा प्रदर्शन किया, लेकिन ज़्यादा कुछ नहीं कर सका और अंत में एक औसत कमाई करने वाली घोषित हुई। इस फिल्म में गीत दिलीप सेन और समीर सेन की जोड़ी का संगीत है। नंबर एक, जय माता दी वे अम्बे बलिहारी, संजीवनी कुमार ने इसको गाया है। नंबर दो, पलकों को कलाम बना के तो मेरा नाम नहीं, अलका याग्निक और हरिहरन जी ने इसको गाया है। नंबर तीन, सतनाम वाहिगुरु, बाबा नानक दुखियाँ दे हाथ वे, किशन पाल सिंह और जाने मन जाने मन, लड़की टू नंबर वन, उदित नारायण और कविता कृष्णमूर्ति जी ने इसको गाया है। नंबर पाँच, पागल हुआ हुआ हुआ, शंकर महादेवन और जसपिंदर सिंह नरूला ने इसको गाया है। नंबर छः, इश्क माशूका है ये ज़िंदगी तुम हो इस पे सौदा, सुदेश भोसले और अमित कुमार जी ने इसको गाया है। नंबर सात, लड़की लड़की हो लड़की, अलका याग्निक और अवनीत जी ने इसको गाया है। हम हैं बनारस के भैया, सुदेश भोसले और अमित कुमार जी ने इसको गाया है। तो दोस्तों, कोहराम मूवी का निर्देशन मेहुल कुमार जी ने किया है। तो मेहुल कुमार मोहम्मद इब्राहिम बलोच या बलोच जन्म उन्नीस सौ उनचास, जिसे मेहुल कुमार के नाम से जाना जाता है, बॉलीवुड में एक भारतीय फिल्म निर्माता और लेखक हैं। तिरंगा उन्नीस सौ बानवे में और क्रांतिवीर उन्नीस सौ तिरानवे और कोहराम 1999 फिल्मों के निर्देशन के लिए जाना जाता है। उनकी अन्य कृतियों में मृत्युदाता उन्नीस सौ सत्तानवे और कितने दूर कितने पास 2002 के साथ साथ कई गुजराती फिल्में शामिल हैं। मेहुल कुमार मोहम्मद इब्राहिम बलूच 1 जुलाई उन्नीस सौ उनचास को इनका जन्म जामनगर, बॉम्बे राज्य, भारत में हुआ था। इनका मातृ संस्थान बॉम्बे विश्वविद्यालय व्यवसाय फिल्म निर्माता और लेखक और पत्रकार हैं। इसने अपने जीवन की शुरुआत 1977 से वर्तमान समय तक इनके तीन बच्चे हैं। अगर इनके हम प्रारंभिक जीवन की बात करें तो मेहुल कुमार का जन्म उन्नीस सौ उनचास में गुजरात के जामनगर शहर में एक मकरानी बलूच परिवार में मोहम्मद बलूच के रूप में हुआ था। बॉम्बे विश्वविद्यालय से स्नातक होने के बाद उन्होंने 1970 के दशक की शुरुआत में एक पत्रकार के रूप में शुरुआत की और जिसमें फिल्म समीक्षा लिखना शामिल था। इसके बाद वे गुजराती थिएटर में काम करने चले गए। अगर हम इनके फिल्मी करियर की बात करें तो इन्होंने फिल्मों में उनका पहला काम चंद्रकांत संगनी के सहायक निर्देशक के रूप में और फिर आमिर खान के पिता ताहिर हुसैन के साथ था। उन्होंने गुजराती कॉमेडी चंदू जमादार 1977 के साथ अपने निर्देशन की शुरुआत की, जो दादा कोंडके की बेहद सफल लोकप्रिय मराठी कॉमेडी पांडु हवलदार 1975 की रीमेक थी। हालांकि यह कुमार की 1977 की द्विभाषी हिंदी गुजराती फिल्म जन्म जन्म ना साथ गुजराती फिर फिर जन्म लेंगे हम हिंदी थी, जिसे ताहिर हुसैन ने निर्मित किया था, जिसे पहली बार पहचान मिली थी। अपनी सफलता के बाद कुमार ने इन वर्षों में 18 सफल गुजराती फिल्मों का निर्देशन किया है। कुमार ने फिर अपनी दूसरी हिंदी परियोजना अनोखा बंधन उन्नीस सौ बयासी बनाई है। इसके बाद उन्होंने धर्मेंद्र, जितेंद्र और अनिल कपूर, मीनाक्षी शेषाद्री और शबाना आजमी, माधुरी दीक्षित और शत्रुघ्न सिन्हा, महमूद और फिरोज खान जैसे अभिनेताओं के साथ फिल्मों का निर्देशन किया है। इसके बाद कुमार की blockbuster golden jubilee hit market dam तक उन्नीस सौ सत्तासी आई, जिसमें राजकुमार गोविंदा और फराह ने अभिनय किया है। 1990 के दशक में जंगबाज, नफरत की आंखें और बंदूक टू बैक फिल्मों की एक श्रृंखला का अनुसरण किया गया है। 1990 के दशक में उन्होंने राजकुमार और नाना पाटेकर अभिनीत तिरंगा उन्नीस सौ बानवे जैसी व्यावसायिक रूप से सफल फिल्में बनाई है। इसके बाद बम्बई दंगे पर आधारित क्रांतिवीर उन्नीस सौ तिरानवे का अनुसरण किया है। क्रांतिवीर बॉक्स ऑफिस पर हिट रही, जिसमें नाना पाटेकर ने अपने प्रदर्शन के लिए राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार जीता है और कुमार ने तब ए बी सी एल की पहली फिल्म मृत्युदाता उन्नीस सौ सत्तानवे का निर्देशन किया, जो पाँच साल बाद अमिताभ बच्चन की वापसी वाली फिल्म थी, लेकिन यह बॉक्स ऑफिस पर असफल रही। उन्होंने कोहराम उन्नीस सौ निन्यानवे में नाना पाटेकर और अमिताभ बच्चन को एक साथ लाया। हालांकि यह व्यावसायिक रूप से भी असफल रही, लेकिन इसे इसके प्रमुख अभिनेताओं के प्रदर्शन के लिए याद किया जाता है। इसके बाद उन्होंने कितने दूर कितने पास 2002 बनाई, जिसने अच्छा प्रदर्शन किया। उनकी अगली फिल्म जागो 2004 में एक व्यावसायिक जीवन की घटना पर आधारित थी और भारत में बलात्कार के बारे में जागरूकता बढ़ाने वाली पहली फिल्म में से एक थी। उनकी आखिरी फिल्म क्रांतिवीर द रिवोल्यूशन थी। 2010 में उनकी बेटी जहान बलोच ने मुख्य भूमिका निभाई और क्रांतिवीर की अगली कड़ी थी।
उन्होंने अपनी कुछ फ़िल्में जैसे तिरंगा, क्रांतिवीर, कोहराम और जागो का निर्माण भी किया है। फ़िल्म परियोजनाओं पर कुमार के साथ काम करने और सहयोग करने वाले अन्य अभिनेताओं में डिम्पल कपाड़िया, नसीरुद्दीन शाह, अक्षय कुमार, रवीना टंडन और करिश्मा कपूर जैसी हस्तियाँ शामिल हैं। अगर हम इनके निजी जीवन और परिवार की बात करें तो कुमार जामनगर में मेहुल सिनेमैक्स चलाते हैं, जो उनकी production company Mehul entertainment private limited के स्वामित्व में है। उनके भाई हुसैन बलूच गुजराती सिनेमा में एक फ़िल्म निर्देशक हैं और उन्होंने कुमार के साथ उनकी कई फ़िल्मों में भी काम किया है। कुमार की बेटी जहान बलोच क्रांति का क्रांतिवीर की अगली कड़ी क्रांतिवीर द रेवोल्यूशन 2010 में मुख्य भूमिका में दिखाई दी। वो पहले उनकी फ़िल्मों में एक बाल अभिनेत्री के रूप में दिखाई दी थी। अपने सेफ पति के साथ प्रिंस एडवर्ड आइलैंड में रहने के बाद अब एक फ़िल्म निर्माता के रूप में काम करते हुए एक बेकरी चलाती हैं। उनके बेटे जोहेब मोहम्मद बलोच ने कुमार को फ़िल्मों में निर्देशन के रूप में सहायता प्रदान की। उनकी एक और बेटी शमीम खान हैं, जो एक कॉस्ट्यूम डिजाइनर हैं और एक भाई प्रोडक्शन मैनेजर मोहम्मद बलूच हैं। दोनों ने कुमार के साथ उनकी फ़िल्मों में काम किया है। परिवार अपने उपनाम के लिए बलोच की असामान्य वर्तनी का उपयोग करता है, जिसे आमतौर पर बलूच के रूप में लिखा जाता है। क्रांतिवीर को मेहुल कुमार जी ने निर्देशित किया है। उन्नीस सौ चौरानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन क्राइम फ़िल्म है। इस फ़िल्म में नाना पाटेकर, डिम्पल कपाड़िया और अग्नि अग्निहोत्री, ममता कुलकर्णी और डैनी डेंगोजपा और परेश रावल हैं। यह वर्ष की तीसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली फ़िल्म बन गई। इसके अतिरिक्त तीन स्टार स्क्रीन पुरस्कार, चार फिल्म फेयर पुरस्कार और एक राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार इस फ़िल्म ने जीता है। इस फ़िल्म को तेलुगु में पुण्य भूमिना देशम उन्नीस सौ पंचानवे में और कन्नड़ में पैरोडी 2007 के रूप में बनाया गया था। क्रांतिवीर की अगली कड़ी क्रांतिवीर द रेवोल्यूशन 2010 के रूप में जारी की गई थी। यह बॉक्स ऑफ़िस इंडिया के अनुसार यह बॉक्स ऑफ़िस पर एक ब्लॉकबस्टर थी। इसकी कहानी शुरू होती है प्रताप तिलक यानी कि नाना पाटेकर एक स्वतंत्रता सेनानी भीष्म नारायण तिलक के पोते हैं। प्रताप जुआ खेलना शुरू कर देता है और इससे भीष्म नारायण की मृत्यु हो जाती है। प्रताप की माँ दुर्गा देवी फरीदा जलाल इस सबसे क्रुद्ध होकर उसे गाँव छोड़कर चले जाने के लिए कहती है। प्रताप मुंबई आता है और जहाँ वो चाल मालिक लक्ष्मीनाथ परेश रावल के बेटे अतुल अग्निहोत्री की जान बचाता है। लक्ष्मीकांत ने प्रताप को अपने साथ रखने का फैसला किया। जब वे बड़े होते हैं तो अतुल को ममता कुलकर्णी से प्यार हो जाता है, जो योगराज यानी कि टीनू आनंद की एक बिल्डर की बेटी हैं। प्रेस रिपोर्टर मेघा दीक्षित पर हंसता रहता है। प्रताप डिम्पल कपाड़िया जो चाल में रहता है और अखबारों में इसके बारे में लिखकर अन्याय से।
लड़ता रहता है। प्रताप लोगों को दूसरे की मदद के लिए इंतजार करने के बजाय मजबूत बनाना और खुद के लिए लड़ना सिखाता है। चतुर सिंह चित्ता यानी कि डैनी डेंगोचपा एक योगराज और रिसॉर्ट बनाने की योजना बनाते हैं और उस जगह पर वे सांप्रदायिक दंगों की व्यवस्था करते हैं। सामूहिक हत्याएं और लोगों के घर जलाना। लक्ष्मीकांत की हत्या चतुर सिंह चिता ने की थी। प्रताप को तब पता चलता है कि वो मेघा के माता-पिता की हत्या चतुर सिंह चिता ने ही की थी और उसके साथ बलात्कार किया था। वो उससे शादी का प्रस्ताव रखता है और ममता और पिता का घर छोड़कर अतुल के घर आती है। प्रताप भ्रष्ट मंत्री यानी कि न्यायाधीश और पुलिस अधिकारियों को मारता है और उसे पकड़ लिया जाता है और उसे मौत तक फांसी पर लटकाने के आदेश दिए जाते हैं। चतुर सिंह चीता प्रताप को मारने की योजना बनाता है, लेकिन प्रताप के हाथों मारा जाता है। यह कहानी एक बहादुर व्यक्ति की है जो अन्याय का सामना करने का फैसला करता है और इसके लिए अपनी जान देने को तैयार है। प्रताप की कोशिश की जाती है और उसे फांसी की सज़ा सुनाई जाती है। अंतिम समय में उसे फांसी दिए जाने से पहले एक वकील घटनास्थल पर यह सूचित करता है कि प्रताप को राष्ट्रपति द्वारा क्षमा कर दिया गया है। इंडियन एक्सप्रेस ने लिखा है कि नाना पाटेकर जो बॉलीवुड में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता होने का दावा करते हैं, क्रांतिवीर को देखने का मुख्य कारण है। समीक्षा के आगे कपाड़िया और राह रावल सहित मजबूत सहायक कलाकारों का उल्लेख किया गया है। कोहराम मूवी में अमिताभ बच्चन जी ने अपने रोल को बखूबी प्ले किया है। तो आइए जानते हैं अमिताभ बच्चन जी के बारे में। अमिताभ बच्चन जी का जन्म 11 अक्टूबर 1942 को एक भारतीय अभिनेता, फिल्म निर्माता, टेलीविज़न होस्ट, सामयिक पार्श्व गायक और पूर्व राजनीतिज्ञ हैं, जिन्हें हिंदी सिनेमा में उनके काम के लिए जाना जाता है। उन्हें भारतीय सिनेमा के इतिहास में सबसे प्राचीन, सबसे प्रभावशाली अभिनेताओं में से एक माना जाता है। 1970 और 1980 के दशक के दौरान वो एक भारतीय फिल्म परिदृश्य में सबसे प्रभावशाली अभिनेता थे। फ्रांसीसी निर्देशक फ्रैंको इस टू ने उन्हें वन मैन इंडस्ट्री का मैन कहा गया है। इनका जन्म 1942 में इलाहाबाद में हिंदी कवि हरिवंश राय बच्चन और उनकी पत्नी सामाजिक कार्यकर्ता तेजी बच्चन के यहाँ हुआ था। उन्होंने शेरवुड कॉलेज नैनीताल और किरोड़ीमल कॉलेज दिल्ली विश्वविद्यालय से शिक्षा प्राप्त की है। उनकी फिल्मी करियर उन्नीस सौ उनहत्तर ने मृणाल सेन की फिल्म भुवन सोम से एक आवाज़ कथाकार के रूप में शुरू हुआ। उन्होंने अपनी पहली बार 1970 के दशक की शुरुआत में जंजीर, दीवार और शोले जैसी फिल्मों के लिए लोकप्रियता हासिल की है और उन्होंने हिंदी फिल्मों में उनकी ऑन स्क्रीन भूमिकाओं के लिए उन्हें भारत का यंगी यंग मैन करार दिया गया है। के रूप में संदर्भित बॉलीवुड के शहंशाह उनकी 1988 की फिल्म शहंशाह के संदर्भ में शादी का महानायक हिंदी के लिए the greater actor of the century, star of the millennium या बीबी बिग बॉस या तब से 200 से अधिक भारतीय फिल्मों में दिखाई दिए हैं। पाँच दशकों से अधिक के कैरियर में अपने कैरियर में कई पुरस्कारों जीते हैं, जिसमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के रूप में चार राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार, आजीवन उपलब्धि पुरस्कार के रूप में दादा साहेब फाल्के पुरस्कार और अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म समारोह और पुरस्कार समारोहों में कई पुरस्कार शामिल हैं। उन्होंने 16 जीता है। फिल्म फेयर पुरस्कार और फिल्म फेयर में किसी भी प्रमुख अन्य श्रेणी में सबसे अधिक नामांकित कलाकार हैं, जिसमें कुल मिलाकर बयालीस नामांकन हैं। अभिनय के अलावा अभिषेक बच्चन इनके बेटे हैं और अमिताभ बच्चन ने पार्श्व गायक, फ़िल्म निर्माता और टेलीविज़न प्रस्तुतकर्ता के रूप में काम किया है। उन्होंने गेम शो कौन बनेगा करोड़पति, गेम शो फ्रेंचाइजी के भारत के संस्करण who wants to be our millionaire के कई सीज़न की मेजबानी की है। उन्होंने 1980 के दशक में कुछ समय के लिए राजनीति में भी प्रवेश किया है। भारत सरकार ने उन्हें कला में उनके योगदान के लिए उन्नीस सौ चौरासी में पद्मश्री, 2001 में पद्म विभूषण और 2015 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया है। फ्रांस सरकार ने उन्हें सिनेमा और उससे आगे की दुनिया में उनके असाधारण करियर के लिए 2007 में अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान Knight of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया है। अमिताभ बच्चन ने एक हॉलीवुड फ़िल्म बाज लुहरमन की द ग्रेट गैट्सबी 2013 में भी अभिनय किया है, जिसमें उन्होंने एक गैर भारतीय यहूदी चरित्र मेयर वेलसाइहम की भूमिका निभाई है। भारतीय उपमहाद्वीप से परे उन्होंने अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका, पूर्व अफ्रीका और मॉरिशस, मध्य पूर्व, विशेष रूप से संयुक्त अरब अमीरात और मिस्र, यूनाइटेड किंगडम सहित बाजारों में दक्षिण एशियाई डायस्पोरा के साथ साथ अन्य लोगों का एक बड़ा विदेशी अधिग्रहण किया है। रूस, कैरिबियन, गुयाना, सूरीनाम और त्रिनिदाद और टोबैगो, ओनिसो, फिजी, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, कनाडा और संयुक्त राज्य अमेरिका है। अगर इनके हम प्रारंभिक जीवन की बात करें तो अब अमिताभ बच्चन का जन्म 11 अक्टूबर 1942 को इलाहाबाद में हिंदी कवि हरिवंश राय बच्चन और सामाजिक कार्यकर्ता तेजी बच्चन के यहाँ हुआ था। हरिवंश राय बच्चन एक अवधी हिंदू कायस्थ थे, जो अवधी हिंदी और उर्दू में धारा प्रवाह थे। हरिवंश राय के पूर्व पूर्वज भारत के वर्तमान उत्तर प्रदेश राज्य के प्रतापगढ़ ज़िले के रानीगंज तहसील के बापूपट्टी नामक गाँव से आए हुए थे। तेजी बच्चन एक पंजाबी थे। लायलपुर, पंजाब, ब्रिटिश भारत, वर्तमान फैसलाबाद, पंजाब, पाकिस्तान से सिख खत्री बच्चन का एक छोटा भाई अजिताभ है, वो उसे पाँच साल छोटा है।
अमिताभ बच्चन के माता पिता शुरू में उनका इनका नाम इकलाब क्रांति के रूप में हिंदुस्तानी रखे जा रहे थे, जो कि भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान लोकप्रिय रूप से इस्तेमाल किए गए। इंकलाब जिंदाबाद, जो अंग्रेजी में long of live the revolution के रूप में अनुवाद करता है, से प्रेरित है। अमिताभ बच्चन नाम उनके पिता को कवि सुमित्रा नंदन पंत ने सुझाया था, हालाँकि उनका उपनाम श्रीवास्तव था। अमिताभ बच्चन के पिता, जिन्होंने जाति व्यवस्था का विरोध किया था, बच्चन ने बोलचाल की हिंदी में बच्चे की तरह अपनाया था, जिसके तहत उन्होंने अपने सभी कार्यों को प्रकाशित किया है। जब उनके पिता उन्हें एक स्कूल में भर्ती कराना चाहते थे तो उन्होंने और बच्चन की मां ने फैसला किया कि परिवार का नाम श्रीवास्तव के बजाय बच्चन होना चाहिए। इसी अंतिम नाम के साथ अमिताभ बच्चन ने फिल्मों में शुरुआती की और अन्य सभी व्यवहारिक उद्देश्यों के लिए इस्तेमाल किया। बच्चन अपने तत्काल परिवार के लिए उपनाम बनाए गए। बच्चन के पिता की मृत्यु 2003 में और उनकी माता की मृत्यु 2007 में हुई थी। बच्चन की माध्यमिक शिक्षा इलाहाबाद में लड़कों के हाई स्कूल और कॉलेज और नैनीताल में शेरवुड कॉलेज में हुई थी। उन्होंने दिल्ली विश्वविद्यालय में किरोड़ीमल कॉलेज से पढ़ाई की। उन्होंने उन्नीस सौ बासठ में किरोड़ीमल कॉलेज से विज्ञान स्नातक की उपाधि स्थापित की। जब बच्चन ने अपनी पढ़ाई पूरी की तो उनके पिता पृथ्वीराज कपूर के संपर्क में आए, जो पृथ्वीराज थिएटर के संस्थापक और कपूर के पितामह थे। अभिनय परिवार ये देखने के लिए कि क्या उनके कोई उद्घाटन हैं, लेकिन कपूर ने कोई प्रोत्साहन नहीं दिया। अमिताभ बच्चन बनने से पहले राजीव गांधी और संजीव गांधी के मित्र थे। वो नई दिल्ली में अपने आवास के दौरान उनके साथ समय बिताते थे। बच्चन का परिवार राजनेताओं के नेहरू गांधी परिवार के बहुत करीबी था। जब सोनिया गांधी अपनी शादी से पहले इटली में पहली बार भारत आई तो बच्चन ने तेरह फरवरी उन्नीस सौ अड़सठ को पालम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर उनका स्वागत किया था। उन्होंने बच्चन के घर पर अपने माता-पिता के साथ 48 दिन बिताए। बच्चन ने ऑल इंडिया रेडियो दिल्ली के लिए एक यूजी रीडर के रूप में एक भूमिका के लिए आवेदन किया था, लेकिन ऑडियंस में विफल। कोलकाता में बर्ड एंड कंपनी के लिए व्यावसायिक कार्यकारी बन गए और अपना फिल्मी करियर शुरू किया। अपने थिएटर में काम किया। ऐसा माना जाता है कि अमिताभ बच्चन के करियर की पसंद में उनकी मां का कुछ प्रभाव हो सकता है, क्योंकि उन्होंने हमेशा इस बात पर जोर दिया कि उन्हें स्टेज स्टेज लेना चाहिए। अगर इनके हम फिल्मी करियर की बात करें तो इन्होंने अपने मृणाल सेन की राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता फिल्म भुवन सोम में एक आवाज़ कथाकार के रूप में अपनी फिल्म की शुरुआत की। ख्वाजा अहमद अब्बास द्वारा निर्देशित और उत्पल दत्त, अनवर अली, हास्य अभिनेता महमूद के भाई मधु और जलाल आगा द्वारा निर्देशित फिल्म सात हिंदुस्तानी में उनकी अभिनय भूमिका सात पात्रों में की गई थी। कोहराम मूवी में नाना पाटेकर जी ने अपने रोल को बखूबी प्ले किया है। तो आइए जानते हैं नाना पाटेकर जी के बारे में। भारतीय फ़िल्मों के अभिनेता हैं वो, लेखक और निर, फ़िल्म निर्माता भी हैं। नाना पाटेकर हिंदी फ़िल्मों के मशहूर अभिनेता माने जाते हैं। उनके अभिनय के साथ सभी कायल हैं और यही कारण है कि उन्हें आज तक कई बार राष्ट्रीय पुरस्कार और फिल्म फेयर पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है और उन्हें पद्मश्री सम्मान भी मिल चुका है। वह इंडस्ट्री में अपने डायलॉग को बोलने की स्टाइल को लेकर काफ़ी मशहूर हैं। उनके अभिनय के दीवाने आपको हर आयु वर्ग के मिल जाएँगे। नाना पाटेकर का जन्म मुरुड जंजीरा रायगढ़ महाराष्ट्र में हुआ था। उनके पिता का नाम दिनकर पाटेकर और उनकी माँ का नाम संजाबाई नाना पाटेकर है। नाना पाटेकर की पढ़ाई sir J J institute of applied art Mumbai से हुई थी। नाना पाटेकर की शादी नीलाकांति पाटेकर से हुई है, लेकिन बाद में उनका तलाक हो गया था। उनका एक लड़का भी है जिसका नाम मल्हार है। अगर हम इनके फिल्मी करियर की बात करें तो नाना पाटेकर ने करियर की शुरुआत फ़िल्म गमन से हुई थी, लेकिन इंडस्ट्री में उन्हें फ़िल्म परिंदा से नोटिस किया गया है, जिसमें उन्होंने खलनायक की भूमिका अदा की थी। इस फ़िल्म में उनके अभिनय के लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता का राष्ट्रीय फ़िल्म फेयर पुरस्कार और सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता का फ़िल्म फेयर पुरस्कार भी दिया गया है। इसके बाद उन्होंने कई अच्छी फ़िल्मों में भी काम किया है और अपने अभिनय का लोहा मनवाया। क्रांतिवीर, खामोशी, यशवंत, अब तक छप्पन, अपहरण, वेलकम, राजनीति उनकी प्रमुख फ़िल्मों में से एक हैं। 2008 में फ़िल्म एक्ट्रेस तनुश्री दत्ता ने नाना पाटेकर पर film horn okay play S S के सेट पर यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया था। मार्च 2008 में उन्होंने सिनेटा और सिने और टीवी कलाकार एसोसिएशन के साथ शिकायत दायर की, लेकिन उस दौरान कोई कार्रवाई नहीं की गई। दस साल बाद एक बार फिर तनुश्री ने वर्ष 2018 में इस मुद्दे को उठाया, जिससे पूरे बॉलीवुड से उन्हें सपोर्ट मिल गया। तो वहीं नाना पाटेकर ने तनुश्री के ऊपर मानहानि का मुकदमा दायर किया। डैनी डेन्जोंगपा ने गुम कोहराम मूवी में अपने रोल को बखूबी प्ले किया है। तो डैनी डेन्जोंगपा हिंदी फ़िल्मों के मशहूर अभिनेता हैं। हिंदी फ़िल्मों के साथ उन्होंने नेपाली, तेलुगु और तमिल फ़िल्मों में भी काम किया है। उन्होंने हॉलीवुड फ़िल्मों में भी काम किया है। डैनी को पद्मश्री सम्मान भी मिल चुका है। वे अपने खलनायक और सहायक अभिनेता के किरदारों के लिए जाने जाते हैं। उन्होंने कई फ़िल्मों में अपनी खलनायकी से लोगों को दिलों में दहशत पैदा की है। डैनी का जन्म सिक्किम में एक बौद्ध परिवार में हुआ था। डैनी की शुरुआती पढ़ाई सिक्किम से हुई है। इसके बाद की पढ़ाई उन्होंने बिरला विद्या मंदिर और सेंट जोसेफ कॉलेज दार्जिलिंग से की है। डैनी ने film and television institute of India Pune से एक्टिंग के गुर सीखे हैं। डैनी की शादी गावा डेंजगोपा से हुई है। उनके दो बच्चे भी हैं, रिजनिंग डेंगोजपा और पेमा डेंजगोपा। अगर इनके हम फिल्मी करियर की बात करें तो उनके फिल्मी करियर की शुरुआत फिल्म ज़रूरत से हुई थी, लेकिन फिल्म मेरे अपने में उनके सकारात्मक भूमिका निभाई गई है। उन्होंने पहली बार प्रमुख नकारात्मक भूमिका फिल्म धुंध में निभाई थी। इसके बाद वे कई फिल्मों में दिखाई दिए और उनके अभिनय का कमाल सभी ने देखा। आलोचकों और जनता ने हमेशा से ही उनकी सराहना की है। फिल्म घातक में उनके द्वारा निभाया गया किरदार कृत्या आज भी लोगों को भुलाए नहीं भूलता। कोहराम मूवी में तब्बू जी ने अपने रोल को बखूबी प्ले किया है। तो आइए जानते हैं तब्बू जी के बारे में। तब्बू हिंदी फिल्मों की मशहूर अभिनेत्री हैं। वे मुख्य रूप से हिंदी फिल्मों में अभिनय करती हैं। इसके अलावा उन्होंने अंग्रेजी, तेलुगु, तमिल और मलयालम, मराठी और बंगाली फिल्मों में भी काम किया है। उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का दो बार राष्ट्रीय और छः बार फिल्मफेयर पुरस्कार भी मिल चुका है और उन्हें भारत सरकार की तरफ से पद्मश्री सम्मान से भी सम्मानित किया जा चुका है। वे भारत की निपुण अभिनेत्रियों में से एक मानी जाती हैं। वे मीडिया से दूरी बनाकर रखती हैं और अपने निजी जीवन को किसी से ज़्यादा जाहिर नहीं करती हैं। तब्बू का जन्म हैदराबाद, आंध्र प्रदेश में हुआ था। उनके पिता का नाम जमाल हाशमी और मां का नाम रिजवाना है। उनकी एक बड़ी बहन है जिनका नाम फराज नाज है। वे हिंदी फिल्मों की मशहूर अभिनेत्री रही हैं। तब्बू ने शादी नहीं की है। तब्बू की पढ़ाई सेंट एस स्कूल हैदराबाद से हुई थी। इसके बाद तब्बू मुंबई आ गई, जहां उन्होंने सेंट जेवियर्स कॉलेज से दो साल तक पढ़ाई की और अपने फिल्मी करियर की शुरुआत 1980 में आई फिल्म बाजार में उनका छोटा सा किरदार था और उस वक्त उनकी उम्र काफ़ी कम थी। उन्होंने अभिनेत्री के तौर पर उनकी पहली तेलुगु फिल्म कुली नंबर वन थी। मुख्य अभिनेत्रियों के तौर पर उनकी पहली फिल्म हिंदी फिल्म रही पहला पहला प्यार। इसके बाद आई फिल्म विजयपथ, जिसके लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ नवोदित अभिनेत्री का फिल्म फेयर पुरस्कार भी मिला है। इसके बाद उनकी कई फिल्में आई जिसके लिए उन्हें आलोचकों के साथ साथ दर्शकों से भी खूब वाहवाही मिली है। इसमें माचिस, विरासत, हुतुतु अस्तित्व, चांदनी बार, दे दे प्यार दे, दृश्यम और हैदर प्रमुख है।
जया प्रदा जी ने कोहराम मूवी में अपना रोल बखूबी निभाया है। उनके द्वारा लोगों ने काफ़ी प्रशंसाएँ मिली हैं उनको। तो जया प्रदा जी ने हिंदी सिनेमा की एक सफल हीरोइन रही हैं। जया कई सफल फ़िल्मों में भी काम कर चुकी हैं। उन्नीस सौ चौरानबे में जया ने अपने करीबी एन टी रामा राव के कहने पर तेलुगु देशम पार्टी ज्वाइन की थी, लेकिन वे बाद इसे छोड़कर यूपी चली आई और समाजवादी पार्टी ज्वाइन करके यूपी के रामपुर से दो बार सांसद बनी हैं। हाल ही में उन्होंने बीजेपी ज्वाइन की है और फिर रामपुर से चुनाव मैदानी में हैं। वो लगातार समाजवादी नेता आज़म खान के बयानों के कारण सुर्खियों में भी हैं। इसके अलावा वो उन्नीस सौ अट्ठानबे से 2004 तक राज्यसभा सदस्य भी रह चुकी हैं। जया प्रदा का जन्म 3 अप्रैल उन्नीस सौ बासठ को आंध्र प्रदेश के राजमुंद्री में हुआ था। उनके पिता कृष्ण राव तेलुगु सिनेमा से जुड़े हुए थे, जबकि उनकी मां एक गृहिणी हैं। अगर हम इनके फिल्मी करियर की बात करें तो जया बच्चन ने ही डांस करने में माहिर थी। वो एक बार जब वह अपने स्कूल में वार्षिक शौक में डांस कर रही थी, तभी वहां पधारे एक फिल्म डायरेक्टर की नज़र उन पर पड़ी और उन्होंने जया को अपनी तेलुगु फिल्म भूमिका कोसम में एक थ्री मिनट का टाइम डांस नंबर ऑफर किया। यह वही है फिल्मी करियर की शुरुआत हुई। उन्होंने कई तेलुगु, तमिल, कन्नड़ और हिंदी फिल्मों में भी काम किया है। जया ने उन्नीस सौ छियासी में प्रोड्यूसर श्रीकांत नहाता से शादी की है, जो कि पहले से ही शादीशुदा थे और तीन बच्चों के पिता थे। ये शादी उस समय काफ़ी चर्चा में रही थी। फिल्मों से संबंधित कई अवार्डों के साथ साथ जया को तीन बार फिल्म फेयर पुरस्कार और अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका है। चंगेजी मुकेश ऋषि के नेतृत्व वाले एक आतंकवादी समूह का कार्य माना जाता है। कर्नल बलबीर सिंह सोढ़ी यानी कि अमिताभ बच्चन को इस मामले की जांच करने के लिए कहा जाता है और उन्हें पता चलता है कि मंत्री वीरभद्र सिंह डैनी डेंजोगपा इस साजिश में शामिल हैं। कर्नल सोढ़ी ने चंगेजी को मारने के प्रयास में अपनी मौत का मंचन किया है और मुंबई में दादा भाई देवराज देवराज हथौदा के रूप में रहना शुरू कर दिया है। मेजर अजीत आर्य यानी कि नाना पाटेकर को एक बंगाली की आड़ में भेजा जाता है। पत्रकार दादा भाई देवराज हथौड़ा की असली पहचान का पता लगाने के लिए आर्य को सच्चाई का पता चलने के बाद वो मंत्री को न्याय दिलाने और आतंकवादी समूह को समाप्त करने के लिए कर्नल सोढ़ी से हाथ मिलाता है और तब्बू को मेजर अजीत आर्य के प्यार में एक पुलिस अधिकारी के रूप में दिखाया गया है और जयाप्रदा को कर्नल सोढ़ी की पत्नी के रूप में दिखाया गया है।
कोहराम मूवी सन 1999 की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फ़िल्म है, जिसका निर्देशन मेहुल कुमार ने किया है। इसमें अन्य सहायक अभिनेताओं के साथ अमिताभ बच्चन, नाना पाटेकर, जयाप्रदा, डैनी डेंजोगपा, तब्बू और जैकी श्रॉफ हैं। यह बॉक्स ऑफ़िस पर औसत कमाई करने वाली थी। तो दोस्तों, इस फ़िल्म के निर्देशक हैं मेहुल कुमार और इसके लेखक हैं इकबाल दुरानी और इस फ़िल्म को निर्मित किया है अमिताभ बच्चन कॉरपोरेशन ने और इस फ़िल्म को अभिनीत किया है अमिताभ बच्चन, जयाप्रदा, नाना पाटेकर और पुनीत ने और इस फ़िल्म में संगीत दिया है दिलीप सेन और समीर सेन जी ने। यह मूवी रिलीज़ हुई थी 13 अगस्त 1999 को, देश भारत भाषा हिंदी। अगर इसके बजट की बात करें तो 11 करोड़ यानी कि यूएस 1.4 मिलियन के बजट पर यह मूवी तैयार हुई थी। अगर इसके बॉक्स ऑफ़िस कलेक्शन की बात की जाए तो 16.8 करोड़ यानी कि यूएस 2.1 मिलियन की शुद्ध कमाई हुई थी। तो दोस्तों, इस फ़िल्म ने किसने कौन सा रोल निभाया है तो आइए जानते हैं उनके बारे में। कर्नल बलबीर सिंह सोढ़ी यानी कि देवराज हथौड़ा दादा भाई के रूप में अमिताभ बच्चन हैं और मेजर अजीत आर्य बासु बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय बीबीसी के रूप में नाना पाटेकर हैं और जयाप्रदा नम्रता बी सोढ़ी के रूप में हैं। मेजर राठौर के रूप में जैकी श्रॉफ कैमियो हैं और डैनी डेंगोजपा मंत्री वीरभद्र सिंह के रूप में हैं और मुकेश ऋषि गफूर चंगेजी के रूप में हैं और इंस्पेक्टर किरण पाटेकर के रूप में तब्बू हैं और मुकुल देव मोंडी के रूप में हैं और कबीर बेदी ब्रिगेडियर के रूप में वेदी हैं और आयशा जुल्का स्वीटी के रूप में हैं और अवतार गिल पुलिस आयुक्त के रूप में हैं और वीरभद्र सिंह की बेटी के रूप में किशोरी गोडबोले हैं। उनकी फ़िल्म मृत्युदाता उन्नीस सौ सत्तानवे बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप होने के बाद निर्देशक मेहुल कुमार अमिताभ बच्चन के साथ एक बार फिर फ़िल्म बनाना चाहते थे। इन दोनों फ़िल्मों का निर्माण अमिताभ बच्चन कॉरपोरेशन ने किया था। यही है कि समय था जब उन्हें कोहराम पर विचार किया तो उसने घोषित मूल कलाकारों में डिम्पल कपाड़िया, अरशद वारसी और करिश्मा कपूर शामिल थे, जिनका कम कार्य शीर्षक ए वतन तेरे लिए था। हालाँकि बाद में फ़िल्म करने के लिए तैयार हो गए। पहले ये फ़िल्म 6 अगस्त को रिलीज़ होने वाली थी, लेकिन फिर मेहुल कुमार ने इसे 13 अगस्त तक बढ़ा दिया। इसकी आलोचनात्मक स्वीकार्यताएँ कोहराम को मिश्रित समीक्षाएँ मिली हैं, लेकिन कुमार की पिछली फ़िल्म मृत्युदाता से बेहतर फ़िल्म मिली, जबकि राटेन टोमेटोज पर केवल 16 परसेंट उपयोगकर्ताओं ने इसे पसंद किया। समीक्षक अजय चतुर्वेदी ने इसे एक औसत फिल्म कहा है। उन्होंने कहा है कि जहां पहली छमाही अच्छी है, वहीं दूसरी छमाही को संपादित किया गया है, लेकिन फिल्म नाना पाटेकर के प्रशंसकों के लिए एक इलाज है। उन्होंने फिल्म में तब्बू के अभिनय की भी सराहना की है। अगर इसके बॉक्स ऑफिस की बात करें तो कोहराम ने बॉक्स ऑफिस पर 133 मिलियन की कमाई की, जबकि यूएस में इसका संग्रह सत्तर हज़ार दो सौ सत्तावन डॉलर था। इसने अंदरूनी हिस्सों में कुछ अच्छा प्रदर्शन किया, लेकिन ज़्यादा कुछ नहीं कर सका और अंत में एक औसत कमाई करने वाली घोषित हुई। इस फिल्म में गीत दिलीप सेन और समीर सेन की जोड़ी का संगीत है। नंबर एक, जय माता दी वे अम्बे बलिहारी, संजीवनी कुमार ने इसको गाया है। नंबर दो, पलकों को कलाम बना के तो मेरा नाम नहीं, अलका याग्निक और हरिहरन जी ने इसको गाया है। नंबर तीन, सतनाम वाहिगुरु, बाबा नानक दुखियाँ दे हाथ वे, किशन पाल सिंह और जाने मन जाने मन, लड़की टू नंबर वन, उदित नारायण और कविता कृष्णमूर्ति जी ने इसको गाया है। नंबर पाँच, पागल हुआ हुआ हुआ, शंकर महादेवन और जसपिंदर सिंह नरूला ने इसको गाया है। नंबर छः, इश्क माशूका है ये ज़िंदगी तुम हो इस पे सौदा, सुदेश भोसले और अमित कुमार जी ने इसको गाया है। नंबर सात, लड़की लड़की हो लड़की, अलका याग्निक और अवनीत जी ने इसको गाया है। हम हैं बनारस के भैया, सुदेश भोसले और अमित कुमार जी ने इसको गाया है। तो दोस्तों, कोहराम मूवी का निर्देशन मेहुल कुमार जी ने किया है। तो मेहुल कुमार मोहम्मद इब्राहिम बलोच या बलोच जन्म उन्नीस सौ उनचास, जिसे मेहुल कुमार के नाम से जाना जाता है, बॉलीवुड में एक भारतीय फिल्म निर्माता और लेखक हैं। तिरंगा उन्नीस सौ बानवे में और क्रांतिवीर उन्नीस सौ तिरानवे और कोहराम 1999 फिल्मों के निर्देशन के लिए जाना जाता है। उनकी अन्य कृतियों में मृत्युदाता उन्नीस सौ सत्तानवे और कितने दूर कितने पास 2002 के साथ साथ कई गुजराती फिल्में शामिल हैं। मेहुल कुमार मोहम्मद इब्राहिम बलूच 1 जुलाई उन्नीस सौ उनचास को इनका जन्म जामनगर बॉम्बे राज्य भारत में हुआ था। इनका मृत्यु संस्थान बॉम्बे विश्वविद्यालय। इनका मातृ संस्थान बॉम्बे विश्वविद्यालय। व्यवसाय फिल्म निर्माता और लेखक और पत्रकार हैं। इसने अपने जीवन की शुरुआत 1977 से वर्तमान समय तक इनके तीन बच्चे हैं। अगर इनके हम प्रारंभिक जीवन की बात करें तो मेहुल कुमार का जन्म उन्नीस सौ उनचास में गुजरात के जामनगर शहर में एक मकरानी बलूच परिवार में मोहम्मद बलूच के रूप में हुआ था। बॉम्बे विश्वविद्यालय से स्नातक होने के बाद उन्होंने 1970 के दशक की शुरुआत में एक पत्रकार के रूप में शुरुआत की और जिसमें फिल्म समीक्षा लिखना शामिल था। इसके बाद वे गुजराती थिएटर में काम करने चले गए। अगर हम इनके फिल्मी करियर की बात करें तो इन्होंने फिल्मों में उनका पहला काम चंद्रकांत संगनी के सहायक निर्देशक के रूप में और फिर आमिर खान के पिता ताहिर हुसैन के साथ था। उन्होंने गुजराती कॉमेडी चंदू जमादार 1977 के साथ अपने निर्देशन की शुरुआत की, जो दादा कोंडके की बेहद सफल लोकप्रिय मराठी कॉमेडी पांडु हवलदार 1975 की रीमेक थी। हालांकि यह कुमार की 1977 की द्विभाषी हिंदी गुजराती फिल्म जन्म जन्म ना साथ गुजराती फिर फिर जन्म लेंगे हम हिंदी थी, जिसे ताहिर हुसैन ने निर्मित किया था, जिसे पहली बार पहचान मिली थी। अपनी सफलता के बाद कुमार ने इन वर्षों में 18 सफल गुजराती फिल्मों का निर्देशन किया है। कुमार ने फिर अपनी दूसरी हिंदी परियोजना अनोखा बंधन उन्नीस सौ बयासी बनाई है। इसके बाद उन्होंने धर्मेंद्र, जितेंद्र और अनिल कपूर, मीनाक्षी शेषाद्री और शबाना आजमी, माधुरी दीक्षित और शत्रुघ्न सिन्हा, महमूद और फिरोज खान जैसे अभिनेताओं के साथ फिल्मों का निर्देशन किया है। इसके बाद कुमार की blockbuster golden jubilee hit market dam तक उन्नीस सौ सतासी आई, जिसमें राजकुमार गोविंदा और फराह ने अभिनय किया है। 1990 के दशक में जंगबाज, नफरत की आंखें और बंदूक टू बैक फिल्मों की एक श्रृंखला का अनुसरण किया गया है। 1990 के दशक में उन्होंने राजकुमार और नाना पाटेकर अभिनीत तिरंगा उन्नीस सौ बानवे जैसी व्यावसायिक रूप से सफल फिल्में बनाई है। इसके बाद बम्बई दंगे पर आधारित क्रांतिवीर उन्नीस सौ तिरानवे का अनुसरण किया है। क्रांतिवीर बॉक्स ऑफिस पर हिट रही, जिसमें नाना पाटेकर ने अपने प्रदर्शन के लिए राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार जीता है और कुमार ने तब ए बी सी एल की पहली फिल्म मृत्युदाता उन्नीस सौ सत्तानवे का निर्देशन किया, जो पाँच साल बाद अमिताभ बच्चन की वापसी वाली फिल्म थी, लेकिन यह बॉक्स ऑफिस पर असफल रही। उन्होंने कोहराम उन्नीस सौ निन्यानवे में नाना पाटेकर और अमिताभ बच्चन को एक साथ लाया। हालांकि यह व्यावसायिक रूप से भी असफल रही, लेकिन इसे इसके प्रमुख अभिनेताओं के प्रदर्शन के लिए याद किया जाता है। इसके बाद उन्होंने कितने दूर कितने पास 2002 बनाई, जिसने अच्छा प्रदर्शन किया। उनकी अगली फिल्म जागो 2004 में एक व्यावसायिक जीवन की घटना पर आधारित थी और भारत में बलात्कार के बारे में जागरूकता बढ़ाने वाली पहली फिल्म में से एक थी। उनकी आखिरी फिल्म क्रांतिवीर द रिवोल्यूशन थी। 2010 में उनकी बेटी जहान बलोच ने मुख्य भूमिका निभाई और क्रांतिवीर की अगली कड़ी थी।
उन्होंने अपनी कुछ फ़िल्में जैसे तिरंगा, क्रांतिवीर, कोहराम और जागो का निर्माण भी किया है। फ़िल्म परियोजनाओं पर कुमार के साथ काम करने और सहयोग करने वाले अन्य अभिनेताओं में डिम्पल कपाड़िया, नसीरुद्दीन शाह, अक्षय कुमार, रवीना टंडन और करिश्मा कपूर जैसी हस्तियाँ शामिल हैं। अगर हम इनके निजी जीवन और परिवार की बात करें तो कुमार जामनगर में मेहुल सिनेमैक्स चलाते हैं, जो उनकी production company Mehul entertainment private limited के स्वामित्व में है। उनके भाई हुसैन बलूच गुजराती सिनेमा में एक फ़िल्म निर्देशक हैं और उन्होंने कुमार के साथ उनकी कई फ़िल्मों में भी काम किया है। कुमार की बेटी जहान बलोच क्रांति का क्रांतिवीर की अगली कड़ी क्रांतिवीर द रेवोल्यूशन 2010 में मुख्य भूमिका में दिखाई दी। वो पहले उनकी फ़िल्मों में एक बाल अभिनेत्री के रूप में दिखाई दी थी। अपने सेफ पति के साथ प्रिंस एडवर्ड आइलैंड में रहने के बाद अब एक फ़िल्म निर्माता के रूप में काम करते हुए एक बेकरी चलाती हैं। उनके बेटे जोहेब मोहम्मद बलोच ने कुमार को फ़िल्मों में निर्देशन के रूप में सहायता प्रदान की। उनकी एक और बेटी शमीम खान हैं, जो एक कॉस्ट्यूम डिजाइनर हैं और एक भाई प्रोडक्शन मैनेजर मोहम्मद बलूच हैं। दोनों ने कुमार के साथ उनकी फ़िल्मों में काम किया है। परिवार अपने उपनाम के लिए बलोच की असामान्य वर्तनी का उपयोग करता है, जिसे आमतौर पर बलूच के रूप में लिखा जाता है। क्रांतिवीर को मेहुल कुमार जी ने निर्देशित किया है। उन्नीस सौ चौरानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन क्राइम फ़िल्म है। इस फ़िल्म में नाना पाटेकर, डिम्पल कपाड़िया और अग्नि अग्निहोत्री, ममता कुलकर्णी और डैनी डेंगोजपा और परेश रावल हैं। यह वर्ष की तीसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली फ़िल्म बन गई। इसके अतिरिक्त तीन स्टार स्क्रीन पुरस्कार, चार फिल्मफेयर पुरस्कार और एक राष्ट्रीय फिल्मफेयर पुरस्कार इस फ़िल्म ने जीता है। इस फ़िल्म को तेलुगु में पुण्य भूमिना देशम उन्नीस सौ पंचानवे में और कन्नड़ में पैरोडी 2007 के रूप में बनाया गया था। क्रांतिवीर की अगली कड़ी क्रांतिवीर द रेवोल्यूशन 2010 के रूप में जारी की गई थी। यह बॉक्स ऑफ़िस इंडिया के अनुसार यह बॉक्स ऑफ़िस पर एक ब्लॉकबस्टर थी। इसकी कहानी शुरू होती है प्रताप तिलक यानी कि नाना पाटेकर एक स्वतंत्रता सेनानी भीष्म नारायण तिलक के पोते हैं। प्रताप जुआ खेलना शुरू कर देता है और इससे भीष्म नारायण की मृत्यु हो जाती है। प्रताप की माँ दुर्गा देवी फरीदा जलाल इस सबसे क्रुद्ध होकर उसे गाँव छोड़कर चले जाने के लिए कहती है। प्रताप मुंबई आता है और जहाँ वो चाल मालिक लक्ष्मीनाथ परेश रावल के बेटे अतुल अग्निहोत्री की जान बचाता है। लक्ष्मीकांत ने प्रताप को अपने साथ रखने का फैसला किया। जब वे बड़े होते हैं तो अतुल को ममता कुलकर्णी से प्यार हो जाता है, जो योगराज यानी कि टीनू आनंद की एक बिल्डर की बेटी हैं। प्रेस रिपोर्टर मेघा दीक्षित पर हंसता रहता है। प्रताप डिम्पल कपाड़िया जो चाल में रहता है और अखबारों में इसके बारे में लिखकर अन्याय से।
लड़ता रहता है। प्रताप लोगों को दूसरे की मदद के लिए इंतजार करने के बजाय मजबूत बनाना और खुद के लिए लड़ना सिखाता है। चतुर सिंह चित्ता यानी कि डैनी डेंगोचपा एक योगराज और रिसॉर्ट बनाने की योजना बनाते हैं और उस जगह पर वे सांप्रदायिक दंगों की व्यवस्था करते हैं। सामूहिक हत्याएं और लोगों के घर जलाना। लक्ष्मीकांत की हत्या चतुर सिंह चिता ने की थी। प्रताप को तब पता चलता है कि वो मेघा के माता-पिता की हत्या चतुर सिंह चिता ने ही की थी और उसके साथ बलात्कार किया था। वो उससे शादी का प्रस्ताव रखता है और ममता और पिता का घर छोड़कर अतुल के घर आती है। प्रताप भ्रष्ट मंत्री यानी कि न्यायाधीश और पुलिस अधिकारियों को मारता है और उसे पकड़ लिया जाता है और उसे मौत तक फांसी पर लटकाने के आदेश दिए जाते हैं। चतुर सिंह चीता प्रताप को मारने की योजना बनाता है, लेकिन प्रताप के हाथों मारा जाता है। यह कहानी एक बहादुर व्यक्ति की है जो अन्याय का सामना करने का फैसला करता है और इसके लिए अपनी जान देने को तैयार है। प्रताप की कोशिश की जाती है और उसे फांसी की सज़ा सुनाई जाती है। अंतिम समय में उसे फांसी दिए जाने से पहले एक वकील घटनास्थल पर यह सूचित करता है कि प्रताप को राष्ट्रपति द्वारा क्षमा कर दिया गया है। इंडियन एक्सप्रेस ने लिखा है कि नाना पाटेकर जो बॉलीवुड में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता होने का दावा करते हैं, क्रांतिवीर को देखने का मुख्य कारण है। समीक्षा के आगे कपाड़िया और राह रावल सहित मजबूत सहायक कलाकारों का उल्लेख किया गया है। कोहराम मूवी में अमिताभ बच्चन जी ने अपने रोल को बखूबी प्ले किया है। तो आइए जानते हैं अमिताभ बच्चन जी के बारे में। अमिताभ बच्चन जी का जन्म 11 अक्टूबर 1942 को एक भारतीय अभिनेता, फिल्म निर्माता, टेलीविज़न होस्ट, सामयिक पार्श्व गायक और पूर्व राजनीतिज्ञ हैं, जिन्हें हिंदी सिनेमा में उनके काम के लिए जाना जाता है। उन्हें भारतीय सिनेमा के इतिहास में सबसे प्राचीन, सबसे प्रभावशाली अभिनेताओं में से एक माना जाता है। 1970 और 1980 के दशक के दौरान वो एक भारतीय फिल्म परिदृश्य में सबसे प्रभावशाली अभिनेता थे। फ्रांसीसी निर्देशक फ्रैंको इस टू ने उन्हें वन मैन इंडस्ट्री का मैन कहा गया है। इनका जन्म 1942 में इलाहाबाद में हिंदी कवि हरिवंश राय बच्चन और उनकी पत्नी सामाजिक कार्यकर्ता तेजी बच्चन के यहाँ हुआ था। उन्होंने शेरवुड कॉलेज नैनीताल और किरोड़ीमल कॉलेज दिल्ली विश्वविद्यालय से शिक्षा प्राप्त की है। उनकी फिल्मी करियर उन्नीस सौ उनहत्तर ने मृणाल सेन की फिल्म भुवन सोम से एक आवाज़ कथाकार के रूप में शुरू हुआ। उन्होंने अपनी पहली बार 1970 के दशक की शुरुआत में जंजीर, दीवार और शोले जैसी फिल्मों के लिए लोकप्रियता हासिल की है और उन्होंने हिंदी फिल्मों में उनकी ऑन स्क्रीन भूमिकाओं के लिए उन्हें भारत का यंगी यंग मैन करार दिया गया है। के रूप में संदर्भित बॉलीवुड के शहंशाह उनकी 1988 की फिल्म शहंशाह के संदर्भ में शादी का महानायक हिंदी के लिए the greater actor of the century, star of the millennium या बीबी बिग बॉस या तब से 200 से अधिक भारतीय फिल्मों में दिखाई दिए हैं। पाँच दशकों से अधिक के कैरियर में अपने कैरियर में कई पुरस्कारों जीते हैं, जिसमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के रूप में चार राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार, आजीवन उपलब्धि पुरस्कार के रूप में दादा साहेब फाल्के पुरस्कार और अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म समारोह और पुरस्कार समारोहों में कई पुरस्कार शामिल हैं। उन्होंने 16 जीता है। फिल्म फेयर पुरस्कार और फिल्म फेयर में किसी भी प्रमुख अन्य श्रेणी में सबसे अधिक नामांकित कलाकार हैं, जिसमें कुल मिलाकर बयालीस नामांकन हैं। अभिनय के अलावा अभिषेक बच्चन इनके बेटे हैं और अमिताभ बच्चन ने पार्श्व गायक, फ़िल्म निर्माता और टेलीविज़न प्रस्तुतकर्ता के रूप में काम किया है। उन्होंने गेम शो कौन बनेगा करोड़पति, गेम शो फ्रेंचाइजी के भारत के संस्करण who wants to be a millionaire के कई सीज़न की मेजबानी की है। उन्होंने 1980 के दशक में कुछ समय के लिए राजनीति में भी प्रवेश किया है। भारत सरकार ने उन्हें कला में उनके योगदान के लिए उन्नीस सौ चौरासी में पद्मश्री 2001 में पद्म विभूषण और 2015 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया है। फ्रांस सरकार ने उन्हें सिनेमा और उससे आगे की दुनिया में उनके असाधारण करियर के लिए 2007 में अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान Knight of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया है। अमिताभ बच्चन ने एक हॉलीवुड फ़िल्म बाज लुहरमन की द ग्रेट गैट्सबी 2013 में भी अभिनय किया है, जिसमें उन्होंने एक गैर भारतीय यहूदी चरित्र मेयर वेलसाइहम की भूमिका निभाई है। भारतीय उपमहाद्वीप से परे उन्होंने अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका, पूर्व अफ्रीका और मॉरिशस, मध्य पूर्व, विशेष रूप से संयुक्त अरब अमीरात और मिस्र, यूनाइटेड किंगडम सहित बाजारों में दक्षिण एशियाई डायस्पोरा के साथ साथ अन्य लोगों का एक बड़ा विदेशी अधिग्रहण किया है। रूस, कैरेबियन, गुयाना, सूरीनाम और त्रिनिदाद और टोबैगो, ओनिसो, फिजी, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, कनाडा और संयुक्त राज्य अमेरिका है। अगर इनके हम प्रारंभिक जीवन की बात करें तो अब अमिताभ बच्चन का जन्म 11 अक्टूबर 1942 को इलाहाबाद में हिंदी कवि हरिवंश राय बच्चन और सामाजिक कार्यकर्ता तेजी बच्चन के यहाँ हुआ था। हरिवंश राय बच्चन एक अवधी हिंदू कायस्थ थे, जो अवधी हिंदी और उर्दू में धारा प्रवाह थे। हरिवंश राय के पूर्व पूर्वज भारत के वर्तमान उत्तर प्रदेश राज्य के प्रतापगढ़ ज़िले के रानीगंज तहसील के बापूपट्टी नामक गाँव से आए हुए थे। तेजी बच्चन एक पंजाबी थे। लायलपुर, पंजाब, ब्रिटिश भारत, वर्तमान फैसलाबाद, पंजाब, पाकिस्तान से सिख खत्री बच्चन का एक छोटा भाई अजिताभ है, वो उसे पाँच साल छोटा है।
इनका नाम इकलाब क्रांति के रूप में हिंदुस्तानी रखे जा रहे थे, जो कि भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान लोकप्रिय रूप से इस्तेमाल किए गए। इंकलाब जिंदाबाद, जो अंग्रेजी में long of live the revolution के रूप में अनुवाद करता है, से प्रेरित है। अमिताभ बच्चन नाम उनके पिता को कवि सुमित्रा नंदन पंत ने सुझाया था, हालाँकि उनका उपनाम श्रीवास्तव था। अमिताभ बच्चन के पिता, जिन्होंने जाति व्यवस्था का विरोध किया था, बच्चन ने बोलचाल की हिंदी में बच्चे की तरह अपनाया था, जिसके तहत उन्होंने अपने सभी कार्यों को प्रकाशित किया है। जब उनके पिता उन्हें एक स्कूल में भर्ती कराना चाहते थे तो उन्होंने और बच्चन की मां ने फैसला किया कि परिवार का नाम श्रीवास्तव के बजाय बच्चन होना चाहिए। इसी अंतिम नाम के साथ अमिताभ बच्चन ने फिल्मों में शुरुआती की और अन्य सभी व्यवहारिक उद्देश्यों के लिए इस्तेमाल किया। बच्चन अपने तत्काल परिवार के लिए उपनाम बनाए गए। बच्चन के पिता की मृत्यु 2003 में और उनकी माता की मृत्यु 2007 में हुई थी। बच्चन की माध्यमिक शिक्षा इलाहाबाद में लड़कों के हाई स्कूल और कॉलेज और नैनीताल में शेरवुड कॉलेज में हुई थी। उन्होंने दिल्ली विश्वविद्यालय में किरोड़ीमल कॉलेज से पढ़ाई की। उन्होंने उन्नीस सौ बासठ में किरोड़ीमल कॉलेज से विज्ञान स्नातक की उपाधि स्थापित की। जब बच्चन ने अपनी पढ़ाई पूरी की तो उनके पिता पृथ्वीराज कपूर के संपर्क में आए, जो पृथ्वीराज थिएटर के संस्थापक और कपूर के पितामह थे। अभिनय परिवार यह देखने के लिए कि क्या उनके कोई उद्घाटन हैं, लेकिन कपूर ने कोई प्रोत्साहन नहीं दिया। अमिताभ बच्चन बनने से पहले राजीव गांधी और संजीव गांधी के मित्र थे। वो नई दिल्ली में अपने आवास के दौरान उनके साथ समय बिताते थे। बच्चन का परिवार राजनेताओं के नेहरू गांधी परिवार के बहुत करीबी था। जब सोनिया गांधी अपनी शादी से पहले इटली में पहली बार भारत आई तो बच्चन ने तेरह फरवरी उन्नीस सौ अड़सठ को पालम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर उनका स्वागत किया था। उन्होंने बच्चन के घर पर अपने माता-पिता के साथ 48 दिन बिताए। बच्चन ने ऑल इंडिया रेडियो दिल्ली के लिए एक यूजी रीडर के रूप में एक भूमिका के लिए आवेदन किया था, लेकिन ऑडियंस में विफल। कोलकाता में बर्ड एंड कंपनी के लिए व्यावसायिक कार्यकारी बन गए और अपना फिल्मी करियर शुरू किया। अपने थिएटर में काम किया। ऐसा माना जाता है कि अमिताभ बच्चन के करियर की पसंद में उनकी मां का कुछ प्रभाव हो सकता है, क्योंकि उन्होंने हमेशा इस बात पर जोर दिया कि उन्हें स्टेज स्टेज लेना चाहिए। अगर इनके हम फिल्मी करियर की बात करें तो इन्होंने अपने मृणाल सेन की राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता फिल्म भुवन सोम में एक आवाज़ कथाकार के रूप में अपनी फिल्म की शुरुआत की। ख्वाजा अहमद अब्बास द्वारा निर्देशित और उत्पल दत्त, अनवर अली, हास्य अभिनेता महमूद के भाई मधु और जलाल आगा द्वारा निर्देशित फिल्म सात हिंदुस्तानी में उनकी अभिनय भूमिका सात पात्रों में की गई थी। कोहराम मूवी में नाना पाटेकर जी ने अपने रोल को बखूबी प्ले किया है। तो आइए जानते हैं नाना पाटेकर जी के बारे में। भारतीय फिल्मों के अभिनेता हैं वो, लेखक और निर, फिल्म निर्माता भी हैं। नाना पाटेकर हिंदी फिल्मों के मशहूर अभिनेता माने जाते हैं। उनके अभिनय के साथ सभी कायल हैं और यही कारण है कि उन्हें आज तक कई बार राष्ट्रीय पुरस्कार और फिल्म फेयर पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है और उन्हें पद्मश्री सम्मान भी मिल चुका है। वह इंडस्ट्री में अपने डायलॉग को बोलने की स्टाइल को लेकर काफ़ी मशहूर हैं। उनके अभिनय के दीवाने आपको हर आयु वर्ग के मिल जाएंगे। नाना पाटेकर का जन्म मुरुड जंजीरा रायगढ़ महाराष्ट्र में हुआ था। उनके पिता का नाम दिनकर पाटेकर और उनकी मां का नाम संजाबाई नाना पाटेकर है। नाना पाटेकर की पढ़ाई sir J J institute of applied art Mumbai से हुई थी। नाना पाटेकर की शादी नीलाकांति पाटेकर से हुई है, लेकिन बाद में उनका तलाक हो गया था। उनका एक लड़का भी है जिसका नाम मल्हार है। अगर हम इनके फिल्मी करियर की बात करें तो नाना पाटेकर ने करियर की शुरुआत फिल्म गमन से हुई थी, लेकिन इंडस्ट्री में उन्हें फिल्म परिंदा से नोटिस किया गया है, जिसमें उन्होंने खलनायक की भूमिका अदा की थी। इस फिल्म में उनके अभिनय के लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता का राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार और सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता का फिल्म फेयर पुरस्कार भी दिया गया है। इसके बाद उन्होंने कई अच्छी फिल्मों में भी काम किया है और अपने अभिनय का लोहा मनवाया। क्रांतिवीर, खामोशी, यशवंत, अब तक छप्पन, अपहरण, वेलकम, राजनीति उनकी प्रमुख फिल्मों में से एक हैं। 2008 में फिल्म एक्ट्रेस तनुश्री दत्ता ने नाना पाटेकर पर film horn okay play S S के सेट पर यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया था। मार्च 2008 में उन्होंने सिनेटा और सिने और टीवी कलाकार एसोसिएशन के साथ शिकायत दायर की, लेकिन उस दौरान कोई कार्रवाई नहीं की गई। दस साल बाद एक बार फिर तनुश्री ने वर्ष 2018 में इस मुद्दे को उठाया, जिससे पूरे बॉलीवुड से उन्हें सपोर्ट मिल गया। तो वहीं नाना पाटेकर ने तनुश्री के ऊपर मानहानि का मुकदमा दायर किया। डैनी डेन्जोंगपा ने गुम कोहराम मूवी में अपने रोल को बखूबी प्ले किया है। तो डैनी डेन्जोंगपा हिंदी फिल्मों के मशहूर अभिनेता हैं। हिंदी फिल्मों के साथ उन्होंने नेपाली, तेलुगु और तमिल फिल्मों में भी काम किया है। उन्होंने हॉलीवुड फिल्मों में भी काम किया है। डैनी को पद्मश्री सम्मान भी मिल चुका है। वे अपने खलनायक और सहायक अभिनेता के किरदारों के लिए जाने जाते हैं। उन्होंने कई फिल्मों में अपनी खलनायकी से लोगों को दिलों में दहशत पैदा की है। डैनी का जन्म सिक्किम में एक बौद्ध परिवार में हुआ था। डैनी की शुरुआती पढ़ाई सिक्किम से हुई है। इसके बाद की पढ़ाई उन्होंने बिरला विद्या मंदिर और सेंट जोसेफ कॉलेज दार्जिलिंग से की है। डैनी ने film and television institute of India Pune से एक्टिंग के गुर सीखे हैं। डैनी की शादी गावा डेंजगोपा से हुई है। उनके दो बच्चे भी हैं, रीजनिंग डेंगोजपा और पेमा डेंजगोपा। अगर इनके हम फिल्मी करियर की बात करें तो उनके फिल्मी करियर की शुरुआत फिल्म ज़रूरत से हुई थी, लेकिन फिल्म मेरे अपने में उनके सकारात्मक भूमिका निभाई गई है। उन्होंने पहली बार प्रमुख नकारात्मक भूमिका फिल्म धुंध में निभाई थी। इसके बाद वे कई फिल्मों में दिखाई दिए और उनके अभिनय का कमाल सभी ने देखा। आलोचकों और जनता ने हमेशा से ही उनकी सराहना की है। फिल्म घातक में उनके द्वारा निभाया गया किरदार कृत्या आज भी लोगों को भुलाए नहीं भूलता। कोहराम मूवी में तब्बू जी ने अपने रोल को बखूबी प्ले किया है। तो आइए जानते हैं तब्बू जी के बारे में। तब्बू हिंदी फिल्मों की मशहूर अभिनेत्री हैं। वे मुख्य रूप से हिंदी फिल्मों में अभिनय करती हैं। इसके अलावा उन्होंने अंग्रेजी, तेलुगु, तमिल और मलयालम, मराठी और बंगाली फिल्मों में भी काम किया है। उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का दो बार राष्ट्रीय और छः बार फिल्मफेयर पुरस्कार भी मिल चुका है और उन्हें भारत सरकार की तरफ से पद्मश्री सम्मान से भी सम्मानित किया जा चुका है। वे भारत की निपुण अभिनेत्रियों में से एक मानी जाती हैं। वे मीडिया से दूरी बनाकर रखती हैं और अपने निजी जीवन को किसी से ज़्यादा जाहिर नहीं करती हैं। तब्बू का जन्म हैदराबाद, आंध्र प्रदेश में हुआ था। उनके पिता का नाम जमाल हाशमी और मां का नाम रिजवाना है। उनकी एक बड़ी बहन है जिनका नाम फराज नाज है। वे हिंदी फिल्मों की मशहूर अभिनेत्री रही हैं। तब्बू ने शादी नहीं की है। तब्बू की पढ़ाई सेंट एस स्कूल हैदराबाद से हुई थी। इसके बाद तब्बू मुंबई आ गई, जहां उन्होंने सेंट जेवियर्स कॉलेज से दो साल तक पढ़ाई की और अपने फिल्मी करियर की शुरुआत 1980 में आई फिल्म बाजार में उनका छोटा सा किरदार था और उस वक्त उनकी उम्र काफ़ी कम थी। उन्होंने अभिनेत्री के तौर पर उनकी पहली तेलुगु फिल्म कुली नंबर वन थी। मुख्य अभिनेत्रियों के तौर पर उनकी पहली फिल्म हिंदी फिल्म रही पहला पहला प्यार। इसके बाद आई फिल्म विजयपथ, जिसके लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ नवोदित अभिनेत्री का फिल्म फेयर पुरस्कार भी मिला है। इसके बाद उनकी कई फिल्में आई जिसके लिए उन्हें आलोचकों के साथ साथ दर्शकों से भी खूब वाहवाही मिली है। इसमें माचिस, विरासत, हुतुतु, अस्तित्व, चांदनी बार, दे दे प्यार दे, दृश्यम और हैदर प्रमुख है।
जया प्रदा जी ने कोहराम मूवी में अपना रोल बखूबी निभाया है। उनके द्वारा लोगों ने काफ़ी प्रशंसाएँ मिली हैं उनको। तो जया प्रदा जी ने हिंदी सिनेमा की एक सफल हीरोइन रही हैं। जया कई सफल फ़िल्मों में भी काम कर चुकी हैं। उन्नीस सौ चौरानबे में जया ने अपने करीबी एन टी रामा राव के कहने पर तेलुगु देशम पार्टी ज्वाइन की थी, लेकिन वे बाद इसे छोड़कर यूपी चली आई और समाजवादी पार्टी ज्वाइन करके यूपी के रामपुर से दो बार सांसद बनी हैं। हाल ही में उन्होंने बीजेपी ज्वाइन की है और फिर रामपुर से चुनाव मैदानी में हैं। वो लगातार समाजवादी नेता आज़म खान के बयानों के कारण सुर्खियों में भी हैं। इसके अलावा वो उन्नीस सौ अट्ठानबे से 2004 तक राज्यसभा सदस्य भी रह चुकी हैं। जया प्रदा का जन्म 3 अप्रैल उन्नीस सौ बासठ को आंध्र प्रदेश के राजमुंद्री में हुआ था। उनके पिता कृष्ण राव तेलुगु सिनेमा से जुड़े हुए थे, जबकि उनकी मां एक गृहिणी हैं। अगर हम इनके फिल्मी करियर की बात करें तो जया बच्चन ने ही डांस करने में माहिर थी। वो एक बार जब वह अपने स्कूल में वार्षिक शौक में डांस कर रही थी, तभी वहां पधारे एक फिल्म डायरेक्टर की नज़र उन पर पड़ी और उन्होंने जया को अपनी तेलुगु फिल्म भूमिका कोसम में एक थ्री मिनट का टाइम डांस नंबर ऑफर किया। यह वही है फिल्मी करियर की शुरुआत हुई। उन्होंने कई तेलुगु, तमिल, कन्नड़ और हिंदी फिल्मों में भी काम किया है। जया ने उन्नीस सौ छियासी में प्रोड्यूसर श्रीकांत नहाता से शादी की है, जो कि पहले से ही शादीशुदा थे और तीन बच्चों के पिता थे। ये शादी उस समय काफ़ी चर्चा में रही थी। फिल्मों से संबंधित कई अवार्डों के साथ साथ जया को तीन बार फिल्म फेयर पुरस्कार और अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका है। कर्नल बलबीर सिंह सोढ़ी यानी कि अमिताभ बच्चन को इस मामले की जांच करने के लिए कहा जाता है और उन्हें पता चलता है कि मंत्री वीरभद्र सिंह डैनी डेंजोगपा इस साजिश में शामिल हैं। कर्नल सोढ़ी ने चंगेजी को मारने के प्रयास में अपनी मौत का मंचन किया है और मुंबई में दादा भाई देवराज देवराज हथौदा के रूप में रहना शुरू कर दिया है। मेजर अजीत आर्य यानी कि नाना पाटेकर को एक बंगाली की आड़ में भेजा जाता है। पत्रकार दादा भाई देवराज हथौड़ा की असली पहचान का पता लगाने के लिए आर्य को सच्चाई का पता चलने के बाद वो मंत्री को न्याय दिलाने और आतंकवादी समूह को समाप्त करने के लिए कर्नल सोढ़ी से हाथ मिलाता है और तब्बू को मेजर अजीत आर्य के प्यार में एक पुलिस अधिकारी के रूप में दिखाया गया है और जयाप्रदा को कर्नल सोढ़ी की पत्नी के रूप में दिखाया गया है।
कोहराम मूवी सन 1999 की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फ़िल्म है, जिसका निर्देशन मेहुल कुमार ने किया है। इसमें अन्य सहायक अभिनेताओं के साथ अमिताभ बच्चन, नाना पाटेकर, जयाप्रदा, डैनी डेंजोगपा, तब्बू और जैकी श्रॉफ हैं। यह बॉक्स ऑफ़िस पर औसत कमाई करने वाली थी। तो दोस्तों, इस फ़िल्म के निर्देशक हैं मेहुल कुमार और इसके लेखक हैं इकबाल दुरानी और इस फ़िल्म को निर्मित किया है अमिताभ बच्चन कॉरपोरेशन ने और इस फ़िल्म को अभिनीत किया है अमिताभ बच्चन, जयाप्रदा, नाना पाटेकर और पुनीत ने और इस फ़िल्म में संगीत दिया है दिलीप सेन और समीर सेन जी ने। यह मूवी रिलीज़ हुई थी 13 अगस्त 1999 को, देश भारत भाषा हिंदी। अगर इसके बजट की बात करें तो 11 करोड़ यानी कि यूएस 1.4 मिलियन के बजट पर यह मूवी तैयार हुई थी। अगर इसके बॉक्स ऑफ़िस कलेक्शन की बात की जाए तो 16.8 करोड़ यानी कि यूएस 2.1 मिलियन की शुद्ध कमाई हुई थी। तो दोस्तों, इस फ़िल्म ने किसने कौन सा रोल निभाया है तो आइए जानते हैं उनके बारे में। कर्नल बलबीर सिंह सोढ़ी यानी कि देवराज हथौड़ा दादा भाई के रूप में अमिताभ बच्चन हैं और मेजर अजीत आर्य बासु बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय बीबीसी के रूप में नाना पाटेकर हैं और जयाप्रदा नम्रता बी सोढ़ी के रूप में हैं। मेजर राठौर के रूप में जैकी श्रॉफ कैमियो हैं और डैनी डेंगोजपा मंत्री वीरभद्र सिंह के रूप में हैं और मुकेश ऋषि गफूर चंगेजी के रूप में हैं और इंस्पेक्टर किरण पाटेकर के रूप में तब्बू हैं और मुकुल देव मोंडी के रूप में हैं और कबीर बेदी ब्रिगेडियर के रूप में वेदी हैं और आयशा जुल्का स्वीटी के रूप में हैं और अवतार गिल पुलिस आयुक्त के रूप में हैं और वीरभद्र सिंह की बेटी के रूप में किशोरी गोडबोले हैं। उनकी फ़िल्म मृत्युदाता उन्नीस सौ सत्तानवे बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप होने के बाद निर्देशक मेहुल कुमार अमिताभ बच्चन के साथ एक बार फिर फ़िल्म बनाना चाहते थे। इन दोनों फ़िल्मों का निर्माण अमिताभ बच्चन कॉरपोरेशन ने किया था। यही है कि समय था जब उन्हें कोहराम पर विचार किया तो उसने घोषित मूल कलाकारों में डिम्पल कपाड़िया, अरशद वारसी और करिश्मा कपूर शामिल थे, जिनका कम कार्य शीर्षक ए वतन तेरे लिए था। हालाँकि बाद में फ़िल्म करने के लिए तैयार हो गए। पहले ये फ़िल्म 6 अगस्त को रिलीज़ होने वाली थी, लेकिन फिर मेहुल कुमार ने इसे 13 अगस्त तक बढ़ा दिया। इसकी आलोचनात्मक स्वीकार्यताएँ कोहराम को मिश्रित समीक्षाएँ मिली हैं, लेकिन कुमार की पिछली फ़िल्म मृत्युदाता से बेहतर फ़िल्म मिली, जबकि रॉटेन टोमेटोज पर केवल 16 परसेंट उपयोगकर्ताओं ने इसे पसंद किया। समीक्षक अजय चतुर्वेदी ने इसे एक औसत फ़िल्म कहा है। उन्होंने कहा है कि जहाँ पहली छमाही अच्छी है, वहीं दूसरी छमाही को संपादित किया गया है, लेकिन फ़िल्म नाना पाटेकर के प्रशंसकों के लिए एक इलाज है। उन्होंने फिल्म में तब्बू के अभिनय की भी सराहना की है। अगर इसके बॉक्स ऑफिस की बात करें तो कोहराम ने बॉक्स ऑफिस पर 133 मिलियन की कमाई की, जबकि यूएस में इसका संग्रह सत्तर हज़ार दो सौ सत्तावन डॉलर था। इसने अंदरूनी हिस्सों में कुछ अच्छा प्रदर्शन किया, लेकिन ज़्यादा कुछ नहीं कर सका और अंत में एक औसत कमाई करने वाली घोषित हुई। इस फिल्म में गीत दिलीप सेन और समीर सेन की जोड़ी का संगीत है। नंबर एक, जय माता दी वे अम्बे बलिहारी, संजीवनी कुमार ने इसको गाया है। नंबर दो, पलकों को कलाम बना के तो मेरा नाम नहीं, अलका याग्निक और हरिहरन जी ने इसको गाया है। नंबर तीन, सतनाम वाहिगुरु, बाबा नानक दुखियाँ दे हाथ वे, किशन पाल सिंह और जाने मन जाने मन, लड़की टू नंबर वन, उदित नारायण और कविता कृष्णमूर्ति जी ने इसको गाया है। नंबर पाँच, पागल हुआ हुआ हुआ, शंकर महादेवन और जसपिंदर सिंह नरूला ने इसको गाया है। नंबर छः, इश्क माशूका है ये ज़िंदगी, तुम हो इस पे सौदा, सुदेश भोसले और अमित कुमार जी ने इसको गाया है। नंबर सात, लड़की लड़की हो लड़की, अलका याग्निक और अवनीत जी ने इसको गाया है। हम हैं बनारस के भैया, सुदेश भोसले और अमित कुमार जी ने इसको गाया है। तो दोस्तों, कोहराम मूवी का निर्देशन मेहुल कुमार जी ने किया है। तो मेहुल कुमार मोहम्मद इब्राहिम बलोच या बलोच जन्म उन्नीस सौ उनचास, जिसे मेहुल कुमार के नाम से जाना जाता है, बॉलीवुड में एक भारतीय फिल्म निर्माता और लेखक हैं। तिरंगा उन्नीस सौ बानवे में और क्रांतिवीर उन्नीस सौ तिरानवे और कोहराम 1999 फिल्मों के निर्देशन के लिए जाना जाता है। उनकी अन्य कृतियों में मृत्युदाता उन्नीस सौ सत्तानवे और कितने दूर कितने पास 2002 के साथ साथ कई गुजराती फिल्में शामिल हैं। मेहुल कुमार मोहम्मद इब्राहिम बलूच 1 जुलाई उन्नीस सौ उनचास को इनका जन्म जामनगर बॉम्बे राज्य भारत में हुआ था। इनका मातृ संस्थान बॉम्बे विश्वविद्यालय व्यवसाय फिल्म निर्माता और लेखक और पत्रकार हैं। इसने अपने जीवन की शुरुआत 1977 से वर्तमान समय तक इनके तीन बच्चे हैं। अगर इनके हम प्रारंभिक जीवन की बात करें तो मेहुल कुमार का जन्म उन्नीस सौ उनचास में गुजरात के जामनगर शहर में एक मकरानी बलूच परिवार में मोहम्मद बलूच के रूप में हुआ था। बॉम्बे विश्वविद्यालय से स्नातक होने के बाद उन्होंने 1970 के दशक की शुरुआत में एक पत्रकार के रूप में शुरुआत की और जिसमें फिल्म समीक्षा लिखना शामिल था। इसके बाद वे गुजराती थिएटर में काम करने चले गए। अगर हम इनके फिल्मी करियर की बात करें तो इन्होंने फिल्मों में उनका पहला काम चंद्रकांत संगनी के सहायक निर्देशक के रूप में और फिर आमिर खान के पिता ताहिर हुसैन के साथ था। उन्होंने गुजराती कॉमेडी चंदू जमादार 1977 के साथ अपने निर्देशन की शुरुआत की, जो दादा कोंडके की बेहद सफल लोकप्रिय मराठी कॉमेडी पांडु हवलदार 1975 की रीमेक थी। हालांकि यह कुमार की 1977 की द्विभाषी हिंदी गुजराती फ़िल्म जन्म जन्म ना साथ गुजराती फिर फिर जन्म लेंगे हम हिंदी थी, जिसे ताहिर हुसैन ने निर्मित किया था, जिसे पहली बार पहचान मिली थी। अपनी सफलता के बाद कुमार ने इन वर्षों में 18 सफल गुजराती फ़िल्मों का निर्देशन किया है। कुमार ने फिर अपनी दूसरी हिंदी परियोजना अनोखा बंधन उन्नीस सौ बयासी बनाई है। इसके बाद उन्होंने धर्मेंद्र, जितेंद्र और अनिल कपूर, मीनाक्षी शेषाद्री और शबाना आजमी, माधुरी दीक्षित और शत्रुघ्न सिन्हा, महमूद और फिरोज खान जैसे अभिनेताओं के साथ फ़िल्मों का निर्देशन किया है। इसके बाद कुमार की blockbuster golden jubilee hit market dam तक उन्नीस सौ सतासी आई, जिसमें राजकुमार गोविंदा और फराह ने अभिनय किया है। 1990 के दशक में जंगबाज, नफरत की आँखें और बंदूक टू बैक फ़िल्मों की एक श्रृंखला का अनुसरण किया गया है। 1990 के दशक में उन्होंने राजकुमार और नाना पाटेकर अभिनीत तिरंगा उन्नीस सौ बानवे जैसी व्यावसायिक रूप से सफल फ़िल्में बनाई है। इसके बाद बम्बई दंगे पर आधारित क्रांतिवीर उन्नीस सौ तिरानवे का अनुसरण किया है। क्रांतिवीर बॉक्स ऑफ़िस पर हिट रही, जिसमें नाना पाटेकर ने अपने प्रदर्शन के लिए राष्ट्रीय फ़िल्म फेयर पुरस्कार जीता है और कुमार ने तब ए बी सी एल की पहली फ़िल्म मृत्युदाता उन्नीस सौ सत्तानवे का निर्देशन किया, जो पाँच साल बाद अमिताभ बच्चन की वापसी वाली फ़िल्म थी, लेकिन यह बॉक्स ऑफ़िस पर असफल रही। उन्होंने कोहराम 1999 में नाना पाटेकर और अमिताभ बच्चन को एक साथ लाया। हालाँकि यह व्यावसायिक रूप से भी असफल रही, लेकिन इसे इसके प्रमुख अभिनेताओं के प्रदर्शन के लिए याद किया जाता है। इसके बाद उन्होंने कितने दूर कितने पास 2002 बनाई, जिसने अच्छा प्रदर्शन किया। उनकी अगली फ़िल्म जागो 2004 में एक व्यावसायिक जीवन की घटना पर आधारित थी और भारत में बलात्कार के बारे में जागरूकता बढ़ाने वाली पहली फ़िल्म में से एक थी। उनकी आखिरी फ़िल्म क्रांतिवीर द रिवोल्यूशन थी। 2010 में उनकी बेटी जहान बलोच ने मुख्य भूमिका निभाई और क्रांतिवीर की अगली कड़ी थी। उन्होंने अपनी कुछ फ़िल्में जैसे तिरंगा, क्रांतिवीर, कोहराम और जागो का निर्माण भी किया है। फ़िल्म परियोजनाओं पर कुमार के साथ काम करने और सहयोग करने वाले अन्य अभिनेताओं में डिम्पल कपाड़िया, नसीरुद्दीन शाह, अक्षय कुमार, रवीना टंडन और करिश्मा कपूर जैसी हस्तियाँ शामिल हैं। अगर हम इनके निजी जीवन और परिवार की बात करें तो कुमार जामनगर में मेहुल सिनेमैक्स चलाते हैं, जो उनकी production company Mehul entertainment private limited के स्वामित्व में है। उनके भाई हुसैन बलूच गुजराती सिनेमा में एक फ़िल्म निर्देशक हैं और उन्होंने कुमार के साथ उनकी कई फ़िल्मों में भी काम किया है। कुमार की बेटी जहान बलोच क्रांति का क्रांतिवीर की अगली कड़ी क्रांतिवीर द रेवोल्यूशन 2010 में मुख्य भूमिका में दिखाई दी। वो पहले उनकी फ़िल्मों में एक बाल अभिनेत्री के रूप में दिखाई दी थी।
अपने शेफ पति के साथ प्रिंस एडवर्ड आइलैंड में रहने के बाद अब एक फिल्म निर्माता के रूप में काम करते हुए एक बेकरी चलाती हैं। उनके बेटे जोहेब मोहम्मद बलोच ने कुमार को फिल्मों में निर्देशन के रूप में सहायता प्रदान की। उनकी एक और बेटी शमीम खान हैं, जो एक कॉस्ट्यूम डिजाइनर हैं और एक भाई प्रोडक्शन मैनेजर मोहम्मद बलूच हैं। दोनों ने कुमार के साथ उनकी फिल्मों में काम किया है। परिवार अपने उपनाम के लिए बलोच की असामान्य वर्तनी का उपयोग करता है, जिसे आमतौर पर बलूच के रूप में लिखा जाता है। क्रांतिवीर को मेहुल कुमार जी ने निर्देशित किया है। उन्नीस सौ चौरानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन क्राइम फिल्म है। इस फिल्म में नाना पाटेकर, डिम्पल कपाड़िया और अग्नि अग्निहोत्री, ममता कुलकर्णी और डैनी डेंगोजपा और परेश रावल हैं। यह वर्ष की तीसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म बन गई। इसके अतिरिक्त तीन स्टार स्क्रीन पुरस्कार, चार फिल्म फेयर पुरस्कार और एक राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार इस फिल्म ने जीता है। इस फिल्म को तेलुगु में पुण्य भूमिना देशम उन्नीस सौ पंचानवे में और कन्नड़ में पैरोडी 2007 के रूप में बनाया गया था। क्रांतिवीर की अगली कड़ी क्रांतिवीर द रेवोल्यूशन 2010 के रूप में जारी की गई थी। यह बॉक्स ऑफिस इंडिया के अनुसार यह बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर थी। इसकी कहानी शुरू होती है प्रताप तिलक यानी कि नाना पाटेकर एक स्वतंत्रता सेनानी भीष्म नारायण तिलक के पोते हैं। प्रताप जुआ खेलना शुरू कर देता है और इससे भीष्म नारायण की मृत्यु हो जाती है। प्रताप की मां दुर्गा देवी फरीदा जलाल इस सबसे क्रुद्ध होकर उसे गांव छोड़कर चले जाने के लिए कहती है। प्रताप मुंबई आता है और जहां वो चाल मालिक लक्ष्मीनाथ परेश रावल के बेटे अतुल अग्निहोत्री की जान बचाता है। लक्ष्मीकांत ने प्रताप को अपने साथ रखने का फैसला किया। जब वे बड़े होते हैं तो अतुल को ममता कुलकर्णी से प्यार हो जाता है, जो योगराज यानी कि टीनू आनंद की एक बिल्डर की बेटी हैं। प्रेस रिपोर्टर मेघा दीक्षित पर हंसता रहता है। प्रताप डिम्पल कपाड़िया जो चाल में रहता है और अखबारों में इसके बारे में लिखकर अन्याय से लड़ता रहता है। प्रताप लोगों को दूसरे की मदद के लिए इंतजार करने के बजाय मजबूत बनाना और खुद के लिए लड़ना सिखाता है। चतुर सिंह चित्ता यानी कि डैनी डेंगोजपा एक योगराज और रिसॉर्ट बनाने की योजना बनाते हैं और उस जगह पर वे सांप्रदायिक दंगों की व्यवस्था करते हैं। सामूहिक हत्याएं और लोगों के घर जलाना। लक्ष्मीकांत की हत्या चतुर सिंह चिता ने की थी। प्रताप को तब पता चलता है कि वो मेघा के माता-पिता की हत्या चतुर सिंह चिता ने ही की थी और उसके साथ बलात्कार किया था।
वो उससे शादी का प्रस्ताव रखता है और ममता और पिता का घर छोड़कर अतुल के घर आती है। प्रताप भ्रष्ट मंत्री यानी कि न्यायाधीश और पुलिस अधिकारियों को मारता है और उसे पकड़ लिया जाता है और उसे मौत तक फांसी पर लटकाने के आदेश दिए जाते हैं। चतुर सिंह चिता प्रताप को मारने की योजना बनाता है, लेकिन प्रताप के हाथों मारा जाता है। यह कहानी एक बहादुर व्यक्ति की है जो अन्याय का सामना करने का फैसला करता है और इसके लिए अपनी जान देने को तैयार है। प्रताप की कोशिश की जाती है और उसे फांसी की सज़ा सुनाई जाती है। अंतिम समय में उसे फांसी दिए जाने से पहले एक वकील घटनास्थल पर यह सूचित करता है कि प्रताप को राष्ट्रपति द्वारा क्षमा कर दिया गया है। इंडियन एक्सप्रेस ने लिखा है कि नाना पाटेकर जो बॉलीवुड में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता होने का दावा करते हैं, क्रांतिवीर को देखने का मुख्य कारण है। समीक्षा के आगे कपाड़िया और राह रावल सहित मजबूत सहायक कलाकारों का उल्लेख किया गया है। कोहराम मूवी में अमिताभ बच्चन जी ने अपने रोल को बखूबी प्ले किया है। तो आइए जानते हैं अमिताभ बच्चन जी के बारे में। अमिताभ बच्चन जी का जन्म 11 अक्टूबर 1942 को एक भारतीय अभिनेता, फिल्म निर्माता, टेलीविज़न होस्ट, सामयिक पार्श्व गायक और पूर्व राजनीतिज्ञ हैं, जिन्हें हिंदी सिनेमा में उनके काम के लिए जाना जाता है। उन्हें भारतीय सिनेमा के इतिहास में सबसे प्राचीन, सबसे प्रभावशाली अभिनेताओं में से एक माना जाता है। 1970 और 1980 के दशक के दौरान वो एक भारतीय फिल्म परिदृश्य में सबसे प्रभावशाली अभिनेता थे। फ्रांसीसी निर्देशक फ्रैंको इस टू ने उन्हें वन मैन इंडस्ट्री का मैन कहा गया है। इनका जन्म 1942 में इलाहाबाद में हिंदी कवि हरिवंश राय बच्चन और उनकी पत्नी सामाजिक कार्यकर्ता तेजी बच्चन के यहाँ हुआ था। उन्होंने शेरवुड कॉलेज नैनीताल और किरोड़ीमल कॉलेज दिल्ली विश्वविद्यालय से शिक्षा प्राप्त की है। उनकी फिल्मी करियर उन्नीस सौ उनहत्तर में मृणाल सेन की फिल्म भुवन सोम से एक आवाज़ कथाकार के रूप में शुरू हुआ। उन्होंने अपनी पहली बार 1970 के दशक की शुरुआत में जंजीर, दीवार और शोले जैसी फिल्मों के लिए लोकप्रियता हासिल की है और उन्होंने हिंदी फिल्मों में उनकी ऑन स्क्रीन भूमिकाओं के लिए उन्हें भारत का यंगी यंग मैन करार दिया गया है। के रूप में संदर्भित बॉलीवुड के शहंशाह उनकी 1988 की फिल्म शहंशाह के संदर्भ में शादी का महानायक हिंदी के लिए the greater actor of the century, star of the millennium या बीबी बिग बॉस या तब से 200 से अधिक भारतीय फिल्मों में दिखाई दिए हैं। पाँच दशकों से अधिक के करियर में अपने करियर में कई पुरस्कारों जीते हैं, जिसमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के रूप में चार राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार, आजीवन उपलब्धि पुरस्कार के रूप में दादा साहेब फाल्के पुरस्कार और अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह और पुरस्कार समारोहों में कई पुरस्कार शामिल हैं। उन्होंने 16 जीता है फिल्म फेयर पुरस्कार और फिल्म फेयर में किसी भी प्रमुख अन्य श्रेणी में सबसे अधिक नामांकित कलाकार हैं, जिसमें कुल मिलाकर बयालीस नामांकन हैं। अभिनय के अलावा अभिषेक बच्चन इनके बेटे हैं और अमिताभ बच्चन ने पार्श्व गायक, फ़िल्म निर्माता और टेलीविज़न प्रस्तुतकर्ता के रूप में काम किया है। उन्होंने गेम शो कौन बनेगा करोड़पति गेम शो फ्रेंचाइजी के भारत के संस्करण who wants to be a millionaire के कई सीज़न की मेजबानी की है। उन्होंने 1980 के दशक में कुछ समय के लिए राजनीति में भी प्रवेश किया है। भारत सरकार ने उन्हें कला में उनके योगदान के लिए उन्नीस सौ चौरासी में पद्मश्री 2001 में पद्म विभूषण और 2015 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया है। फ्रांस सरकार ने उन्हें सिनेमा और उससे आगे की दुनिया में उनके असाधारण करियर के लिए 2007 में अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान Knight of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया है। अमिताभ बच्चन ने एक हॉलीवुड फ़िल्म बाज लुहरमन की द ग्रेट गैट्सबी 2013 में भी अभिनय किया है, जिसमें उन्होंने एक गैर भारतीय यहूदी चरित्र मेयर वेलसाइहम की भूमिका निभाई है। भारतीय उपमहाद्वीप से परे उन्होंने अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका, पूर्व अफ्रीका और मॉरिशस, मध्य पूर्व, विशेष रूप से संयुक्त अरब अमीरात और मिस्र, यूनाइटेड किंगडम सहित बाजारों में दक्षिण एशियाई डायस्पोरा के साथ साथ अन्य लोगों का एक बड़ा विदेशी अधिग्रहण किया है। रूस, कैरिबियन, गुयाना, सूरीनाम और त्रिनिदाद और टोबैगो, ओनिसो, फिजी, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, कनाडा और संयुक्त राज्य अमेरिका है। अगर इनके हम प्रारंभिक जीवन की बात करें तो अब अमिताभ बच्चन का जन्म 11 अक्टूबर 1942 को इलाहाबाद में हिंदी कवि हरिवंश राय बच्चन और सामाजिक कार्यकर्ता तेजी बच्चन के यहाँ हुआ था। हरिवंश राय बच्चन एक अवधी हिंदू कायस्थ थे, जो अवधी हिंदी और उर्दू में धारा प्रवाह थे। हरिवंश राय के पूर्व पूर्वज भारत के वर्तमान उत्तर प्रदेश राज्य के प्रतापगढ़ ज़िले के रानीगंज तहसील के बापूपट्टी नामक गाँव से आए हुए थे। तेजी बच्चन एक पंजाबी थे। लायलपुर, पंजाब, ब्रिटिश भारत, वर्तमान फैसलाबाद, पंजाब, पाकिस्तान से सिख खत्री बच्चन का एक छोटा भाई अजिताभ है, वो उसे पाँच साल छोटा है। इनका नाम इकलाब क्रांति के रूप में हिंदुस्तानी रखे जा रहे थे, जो कि भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान लोकप्रिय रूप से इस्तेमाल किए गए। इंकलाब जिंदाबाद, जो अंग्रेजी में long of live the revolution के रूप में अनुवाद करता है, से प्रेरित है। अमिताभ बच्चन नाम उनके पिता को कवि सुमित्रा नंदन पंत ने सुझाया था, हालाँकि उनका उपनाम श्रीवास्तव था। अमिताभ बच्चन के पिता, जिन्होंने जाति व्यवस्था का विरोध किया था, बच्चन ने बोलचाल की हिंदी में बच्चे की तरह अपनाया था, जिसके तहत उन्होंने अपने सभी कार्यों को प्रकाशित किया है। जब उनके पिता उन्हें एक स्कूल में भर्ती कराना चाहते थे तो उन्होंने और बच्चन की मां ने फैसला किया कि परिवार का नाम श्रीवास्तव के बजाय बच्चन होना चाहिए। इसी अंतिम नाम के साथ अमिताभ बच्चन ने फिल्मों में शुरुआती की और अन्य सभी व्यवहारिक उद्देश्यों के लिए इस्तेमाल किया। बच्चन अपने तत्काल परिवार के लिए उपनाम बनाए गए। बच्चन के पिता की मृत्यु 2003 में और उनकी माता की मृत्यु 2007 में हुई थी। बच्चन की माध्यमिक शिक्षा इलाहाबाद में लड़कों के हाई स्कूल और कॉलेज और नैनीताल में शेरवुड कॉलेज में हुई थी। उन्होंने दिल्ली विश्वविद्यालय में किरोड़ीमल कॉलेज से पढ़ाई की। उन्होंने उन्नीस सौ बासठ में किरोड़ीमल कॉलेज से विज्ञान स्नातक की उपाधि स्थापित की। जब बच्चन ने अपनी पढ़ाई पूरी की तो उनके पिता पृथ्वीराज कपूर के संपर्क में आए, जो पृथ्वीराज थिएटर के संस्थापक और कपूर के पितामह थे। अभिनय परिवार यह देखने के लिए कि क्या उनके कोई उद्घाटन हैं, लेकिन कपूर ने कोई प्रोत्साहन नहीं दिया। अमिताभ बच्चन बनने से पहले राजीव गांधी और संजीव गांधी के मित्र थे। वो नई दिल्ली में अपने आवास के दौरान उनके साथ समय बिताते थे। बच्चन का परिवार राजनेताओं के नेहरू गांधी परिवार के बहुत करीबी था। जब सोनिया गांधी अपनी शादी से पहले इटली में पहली बार भारत आई तो बच्चन ने तेरह फरवरी उन्नीस सौ अड़सठ को पालम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर उनका स्वागत किया था। उन्होंने बच्चन के घर पर अपने माता-पिता के साथ 48 दिन बिताए। बच्चन ने ऑल इंडिया रेडियो दिल्ली के लिए एक यूजी रीडर के रूप में एक भूमिका के लिए आवेदन किया था, लेकिन ऑडियंस में विफल। कोलकाता में बर्ड एंड कंपनी के लिए व्यावसायिक कार्यकारी बन गए और अपना फिल्मी करियर शुरू किया। अपने थिएटर में काम किया। ऐसा माना जाता है कि अमिताभ बच्चन के करियर की पसंद में उनकी मां का कुछ प्रभाव हो सकता है, क्योंकि उन्होंने हमेशा इस बात पर जोर दिया कि उन्हें स्टेज स्टेज लेना चाहिए। अगर इनके हम फिल्मी करियर की बात करें तो इन्होंने अपने मृणाल सेन की राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता फिल्म भुवन सोम में एक आवाज़ कथाकार के रूप में अपनी फिल्म की शुरुआत की। ख्वाजा अहमद अब्बास द्वारा निर्देशित और उत्पल दत्त, अनवर अली, हास्य अभिनेता महमूद के भाई मधु और जलाल आगा द्वारा निर्देशित फिल्म सात हिंदुस्तानी में उनकी अभिनय भूमिका सात पात्रों में की गई थी। कोहराम मूवी में नाना पाटेकर जी ने अपने रोल को बखूबी प्ले किया है। तो आइए जानते हैं नाना पाटेकर जी के बारे में। भारतीय फिल्मों के अभिनेता हैं वो, लेखक और निर, फिल्म निर्माता भी हैं। नाना पाटेकर हिंदी फिल्मों के मशहूर अभिनेता माने जाते हैं। उनके अभिनय के साथ सभी कायल हैं और यही कारण है कि उन्हें आज तक कई बार राष्ट्रीय पुरस्कार और फिल्म फेयर पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है और उन्हें पद्मश्री सम्मान भी मिल चुका है। वह इंडस्ट्री में अपने डायलॉग को बोलने की स्टाइल को लेकर काफ़ी मशहूर हैं। उनके अभिनय के दीवाने आपको हर आयु वर्ग के मिल जाएंगे। नाना पाटेकर का जन्म मुरुड जंजीरा रायगढ़ महाराष्ट्र में हुआ था। उनके पिता का नाम दिनकर पाटेकर और उनकी मां का नाम संजाबाई नाना पाटेकर है। नाना पाटेकर की पढ़ाई sir J J institute of applied art Mumbai से हुई थी। नाना पाटेकर की शादी नीलाकांति पाटेकर से हुई है, लेकिन बाद में उनका तलाक हो गया था। उनका एक लड़का भी है जिसका नाम मल्हार है। अगर हम इनके फिल्मी करियर की बात करें तो नाना पाटेकर ने करियर की शुरुआत फिल्म गमन से हुई थी, लेकिन इंडस्ट्री में उन्हें फिल्म परिंदा से नोटिस किया गया है, जिसमें उन्होंने खलनायक की भूमिका अदा की थी। इस फिल्म में उनके अभिनय के लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता का राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार और सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता का फिल्म फेयर पुरस्कार भी दिया गया है। इसके बाद उन्होंने कई अच्छी फिल्मों में भी काम किया है और अपने अभिनय का लोहा मनवाया। क्रांतिवीर, खामोशी, यशवंत, अब तक छप्पन, अपहरण, वेलकम, राजनीति उनकी प्रमुख फिल्मों में से एक हैं। 2008 में फिल्म एक्ट्रेस तनुश्री दत्ता ने नाना पाटेकर पर film horn okay play S S के सेट पर यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया था। मार्च 2008 में उन्होंने सिनेटा और सिने और टीवी कलाकार एसोसिएशन के साथ शिकायत दायर की, लेकिन उस दौरान कोई कार्रवाई नहीं की गई। दस साल बाद एक बार फिर तनुश्री ने वर्ष 2018 में इस मुद्दे को उठाया, जिससे पूरे बॉलीवुड से उन्हें सपोर्ट मिल गया। तो वहीं नाना पाटेकर ने तनुश्री के ऊपर मानहानि का मुकदमा दायर किया। डैनी डेंजोगपा ने गुम कोहराम मूवी में अपने रोल को बखूबी प्ले किया है। तो डैनी डेंगोजपा हिंदी फिल्मों के मशहूर अभिनेता हैं। हिंदी फिल्मों के साथ उन्होंने नेपाली, तेलुगु और तमिल फिल्मों में भी काम किया है। उन्होंने हॉलीवुड फिल्मों में भी काम किया है। डैनी को पद्मश्री सम्मान भी मिल चुका है। वे अपने खलनायक और सहायक अभिनेता के किरदारों के लिए जाने जाते हैं। उन्होंने कई फिल्मों में अपनी खलनायकी से लोगों को दिलों में दहशत पैदा की है। डैनी का जन्म सिक्किम में एक बौद्ध परिवार में हुआ था। डैनी की शुरुआती पढ़ाई सिक्किम से हुई है। इसके बाद की पढ़ाई उन्होंने बिरला विद्या मंदिर और सेंट जोसेफ कॉलेज दार्जिलिंग से की है। डैनी ने film and television institute of India Pune से एक्टिंग के गुर सीखे हैं। डैनी की शादी गावा डेंजोगपा से हुई है। उनके दो बच्चे भी हैं, रीजनिंग डेंगोजपा और पेमा डेंजोगपा।
अगर इनके हम फिल्मी करियर की बात करें तो उनके फिल्मी करियर की शुरुआत फिल्म ज़रूरत से हुई थी, लेकिन फिल्म मेरे अपने में उनके सकारात्मक भूमिका निभाई गई है। उन्होंने पहली बार प्रमुख नकारात्मक भूमिका फिल्म धुंध में निभाई थी। इसके बाद वे कई फिल्मों में दिखाई दिए और उनके अभिनय का कमाल सभी ने देखा। आलोचकों और जनता ने हमेशा से ही उनकी सराहना की है। फिल्म घातक में उनके द्वारा निभाया गया किरदार कृत्या आज भी लोगों को भुलाए नहीं भूलता। कोहराम मूवी में तब्बू जी ने अपने रोल को बखूबी प्ले किया है। तो आइए जानते हैं तब्बू जी के बारे में। तब्बू हिंदी फिल्मों की मशहूर अभिनेत्री हैं। वे मुख्य रूप से हिंदी फिल्मों में अभिनय करती हैं। इसके अलावा उन्होंने अंग्रेजी, तेलुगु, तमिल और मलयालम, मराठी और बंगाली फिल्मों में भी काम किया है। उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का दो बार राष्ट्रीय और छः बार फिल्मफेयर पुरस्कार भी मिल चुका है और उन्हें भारत सरकार की तरफ से पद्मश्री सम्मान से भी सम्मानित किया जा चुका है। वे भारत की निपुण अभिनेत्रियों में से एक मानी जाती हैं। वे मीडिया से दूरी बनाकर रखती हैं और अपने निजी जीवन को किसी से ज़्यादा जाहिर नहीं करती हैं। तब्बू का जन्म हैदराबाद, आंध्र प्रदेश में हुआ था। उनके पिता का नाम जमाल हाशमी और मां का नाम रिजवाना है। उनकी एक बड़ी बहन है जिनका नाम फराज नाज है। वे हिंदी फिल्मों की मशहूर अभिनेत्री रही हैं। तब्बू ने शादी नहीं की है। तब्बू की पढ़ाई सेंट एस स्कूल हैदराबाद से हुई थी। इसके बाद तब्बू मुंबई आ गई, जहां उन्होंने सेंट जेवियर्स कॉलेज से दो साल तक पढ़ाई की और अपने फिल्मी करियर की शुरुआत 1980 में आई फिल्म बाजार में उनका छोटा सा किरदार था और उस वक्त उनकी उम्र काफ़ी कम थी। उन्होंने अभिनेत्री के तौर पर उनकी पहली तेलुगु फिल्म कुली नंबर वन थी। मुख्य अभिनेत्रियों के तौर पर उनकी पहली फिल्म हिंदी फिल्म रही पहला पहला प्यार। इसके बाद आई फिल्म विजयपथ, जिसके लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ नवोदित अभिनेत्री का फिल्म फेयर पुरस्कार भी मिला है। इसके बाद उनकी कई फिल्में आई जिसके लिए उन्हें आलोचकों के साथ साथ दर्शकों से भी खूब वाहवाही मिली है। इसमें माचिस, विरासत, हुतुतु, अस्तित्व, चांदनी बार, दे दे प्यार दे, दृश्यम और हैदर प्रमुख है। जया प्रदा जी ने कोहराम मूवी में अपना रोल बखूबी निभाया है। उनके द्वारा लोगों ने काफ़ी प्रशंसाएँ मिली हैं उनको। तो जया प्रदा जी ने हिंदी सिनेमा की एक सफल हीरोइन रही हैं। जया कई सफल फिल्मों में भी काम कर चुकी हैं। उन्नीस सौ चौरानबे में जया ने अपने करीबी एन टी रामा राव के कहने पर तेलुगु देशम पार्टी ज्वाइन की थी, लेकिन वे बाद इसे छोड़कर यूपी चली आई और समाजवादी पार्टी ज्वाइन करके यूपी के रामपुर से दो बार सांसद बनी हैं। हाल ही में उन्होंने बीजेपी ज्वाइन की है और फिर रामपुर से चुनाव मैदानी में हैं। वो लगातार समाजवादी नेता आजम खान के बयानों के कारण सुर्खियों में भी हैं। इसके अलावा वो उन्नीस से 2004 तक राज्यसभा सदस्य भी रह चुकी हैं। जया प्रदा का जन्म 3 अप्रैल उन्नीस सौ बासठ को आंध्र प्रदेश के राजमुंद्री में हुआ था। उनके पिता कृष्ण राव तेलुगु सिनेमा से जुड़े हुए थे, जबकि उनकी मां एक गृहिणी हैं। अगर हम इनके फिल्मी करियर की बात करें तो जया बच्चन ने ही डांस करने में माहिर थी। वो एक बार जब वह अपने स्कूल में वार्षिक शौक में डांस कर रही थी, तभी वहां पधारे एक फिल्म डायरेक्टर की नज़र उन पर पड़ी और उन्होंने जया को अपनी तेलुगु फिल्म भूमिका कोसम में एक थ्री मिनट का टाइम डांस नंबर ऑफर किया। यह वही है फिल्मी करियर की शुरुआत हुई। उन्होंने कई तेलुगु, तमिल, कन्नड़ और हिंदी फिल्मों में भी काम किया है। जया ने उन्नीस सौ छियासी में प्रोड्यूसर श्रीकांत नहाता से शादी की है, जो कि पहले से ही शादीशुदा थे और तीन बच्चों के पिता थे। ये शादी उस समय काफ़ी चर्चा में रही थी। फिल्मों से संबंधित कई अवार्डों के साथ साथ जया को तीन बार फिल्म फेयर पुरस्कार और अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका है। इस साजिश में शामिल हैं। कर्नल सोढ़ी ने चंगेजी को मारने के प्रयास में अपनी मौत का मंचन किया है और मुंबई में दादा भाई देवराज देवराज हथौदा के रूप में रहना शुरू कर दिया है। मेजर अजीत आर्य यानी कि नाना पाटेकर को एक बंगाली की आड़ में भेजा जाता है। पत्रकार दादा भाई देवराज हथौड़ा की असली पहचान का पता लगाने के लिए आर्य को सच्चाई का पता चलने के बाद वो मंत्री को न्याय दिलाने और आतंकवादी समूह को समाप्त करने के लिए कर्नल सोढ़ी से हाथ मिलाता है और तब्बू को मेजर अजीत आर्य के प्यार में एक पुलिस अधिकारी के रूप में दिखाया गया है और जयाप्रदा को कर्नल सोढ़ी की पत्नी के रूप में दिखाया गया है। कोहराम मूवी सन 1999 की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है, जिसका निर्देशन मेहुल कुमार ने किया है। इसमें अन्य सहायक अभिनेताओं के साथ अमिताभ बच्चन, नाना पाटेकर, जयाप्रदा, डैनी डेंजोंगपा, तब्बू और जैकी श्रॉफ हैं। यह बॉक्स ऑफिस पर औसत कमाई करने वाली थी। तो दोस्तों, इस फिल्म के निर्देशक हैं मेहुल कुमार और इसके लेखक हैं इकबाल दुरानी और इस फिल्म को निर्मित किया है अमिताभ बच्चन कॉरपोरेशन ने और इस फिल्म को अभिनीत किया है अमिताभ बच्चन, जयाप्रदा, नाना पाटेकर और पुनीत ने और इस फिल्म में संगीत दिया है दिलीप सेन और समीर सेन जी ने। यह मूवी रिलीज हुई थी 13 अगस्त 1999 को। देश भारत भाषा हिंदी। अगर इसके बजट की बात करें तो 11 करोड़ यानी कि यूएस 1.4 मिलियन के बजट पर यह मूवी तैयार हुई थी। अगर इसके बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात की जाए तो 16.8 करोड़ यानी कि यूएस 2.1 मिलियन की शुद्ध कमाई हुई थी।
तो दोस्तों, इस फिल्म ने किसने कौन सा रोल निभाया है तो आइए जानते हैं उनके बारे में। कर्नल बलबीर सिंह सोढ़ी यानी कि देवराज हथौड़ा दादा भाई के रूप में अमिताभ बच्चन हैं और मेजर अजीत आर्य बासु बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय बीबीसी के रूप में नाना पाटेकर हैं और जयाप्रदा नम्रता बी सोढ़ी के रूप में हैं। मेजर राठौर के रूप में जैकी श्रॉफ कैमियो हैं और डैनी डेंगोजपा मंत्री वीरभद्र सिंह के रूप में हैं और मुकेश ऋषि गफूर चंगेजी के रूप में हैं और इंस्पेक्टर किरण पाटेकर के रूप में तब्बू हैं और मुकुल देव मोंडी के रूप में हैं और कबीर बेदी ब्रिगेडियर के रूप में वेदी हैं और आयशा जुल्का स्वीटी के रूप में हैं और अवतार गिल पुलिस आयुक्त के रूप में हैं और वीरभद्र सिंह की बेटी के रूप में किशोरी गोडबोले हैं। उनकी फिल्म मृत्युदाता उन्नीस सौ सत्तानवे बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप होने के बाद निर्देशक मेहुल कुमार अमिताभ बच्चन के साथ एक बार फिर फिल्म बनाना चाहते थे। इन दोनों फिल्मों का निर्माण अमिताभ बच्चन कॉरपोरेशन ने किया था। यही है कि समय था जब उन्हें कोहराम पर विचार किया तो उसने घोषित मूल कलाकारों में डिम्पल कपाड़िया, अरशद वारसी और करिश्मा कपूर शामिल थे, जिनका कम कार्य शीर्षक ए वतन तेरे लिए था। हालांकि बाद में फिल्म करने के लिए तैयार हो गए। पहले ये फिल्म 6 अगस्त को रिलीज होने वाली थी, लेकिन फिर मेहुल कुमार ने इसे 13 अगस्त तक बढ़ा दिया। इसकी आलोचनात्मक स्वीकार्यताएं कोहराम को मिश्रित समीक्षाएं मिली हैं, लेकिन कुमार की पिछली फिल्म मृत्युदाता से बेहतर फिल्म मिली, जबकि रॉटेन टोमेटोज पर केवल 16 परसेंट उपयोगकर्ताओं ने इसे पसंद किया। समीक्षक अजय चतुर्वेदी ने इसे एक औसत फिल्म कहा है। उन्होंने कहा है कि जहां पहली छमाही अच्छी है, वहीं दूसरी छमाही को संपादित किया गया है, लेकिन फिल्म नाना पाटेकर के प्रशंसकों के लिए एक इलाज है। उन्होंने फिल्म में तब्बू के अभिनय की भी सराहना की है। अगर इसके बॉक्स ऑफिस की बात करें तो कोहराम ने बॉक्स ऑफिस पर 133 मिलियन की कमाई की, जबकि यूएस में इसका संग्रह सत्तर हज़ार दो सौ सत्तावन डॉलर था। इसने अंदरूनी हिस्सों में कुछ अच्छा प्रदर्शन किया, लेकिन ज़्यादा कुछ नहीं कर सका और अंत में एक औसत कमाई करने वाली घोषित हुई। इस फिल्म में गीत दिलीप सेन और समीर सेन की जोड़ी का संगीत है। नंबर एक, जय माता दी वे अम्बे बलिहारी, संजीवनी कुमार ने इसको गाया है। नंबर दो, पलकों को कलाम बना के तो मेरा नाम नहीं, अलका याग्निक और हरिहरन जी ने इसको गाया है। नंबर तीन, सतनाम वाहिगुरु, बाबा नानक दुखियाँ दे हाथ वे, किशन पाल सिंह और जाने मन जाने मन, लड़की टू नंबर वन, उदित नारायण और कविता कृष्णमूर्ति जी ने इसको गाया है। नंबर पाँच, पागल हुआ हुआ हुआ, शंकर महादेवन और जसपिंदर सिंह नरूला ने इसको गाया है। नंबर छः, इश्क माशूका है ये ज़िंदगी तुम हो इस पे सौदा, सुदेश भोसले और अमित कुमार जी ने इसको गाया है। नंबर सात, लड़की लड़की हो लड़की, अलका याग्निक और अवनीत जी ने इसको गाया है। हम हैं बनारस के भैया, सुदेश भोसले और अमित कुमार जी ने इसको गाया है। तो दोस्तों, कोहराम मूवी का निर्देशन मेहुल कुमार जी ने किया है। तो मेहुल कुमार मोहम्मद इब्राहिम बलोच या बलोच जन्म उन्नीस सौ उनचास, जिसे मेहुल कुमार के नाम से जाना जाता है, बॉलीवुड में एक भारतीय फिल्म निर्माता और लेखक हैं। तिरंगा उन्नीस सौ बानवे में और क्रांतिवीर उन्नीस सौ तिरानबे और कोहराम 1999 फिल्मों के निर्देशन के लिए जाना जाता है। उनकी अन्य कृतियों में मृत्युदाता उन्नीस सौ सत्तानबे और कितने दूर कितने पास 2002 के साथ साथ कई गुजराती फिल्में शामिल हैं। मेहुल कुमार मोहम्मद इब्राहिम बलूच 1 जुलाई उन्नीस सौ उनचास को इनका जन्म जामनगर बॉम्बे राज्य भारत में हुआ था। मातृ संस्थान बॉम्बे विश्वविद्यालय व्यवसाय फिल्म निर्माता और लेखक और पत्रकार हैं। इसने अपने जीवन की शुरुआत 1977 से वर्तमान समय तक इनके तीन बच्चे हैं। अगर इनके हम प्रारंभिक जीवन की बात करें तो मेहुल कुमार का जन्म उन्नीस सौ उनचास में गुजरात के जामनगर शहर में एक मकरानी बलूच परिवार में मोहम्मद बलूच के रूप में हुआ था। बॉम्बे विश्वविद्यालय से स्नातक होने के बाद उन्होंने 1970 के दशक की शुरुआत में एक पत्रकार के रूप में शुरुआत की और जिसमें फिल्म समीक्षा लिखना शामिल था। इसके बाद वे गुजराती थिएटर में काम करने चले गए। अगर हम इनके फिल्मी करियर की बात करें तो इन्होंने फिल्मों में उनका पहला काम चंद्रकांत संगनी के सहायक निर्देशक के रूप में और फिर आमिर खान के पिता ताहिर हुसैन के साथ था। उन्होंने गुजराती कॉमेडी चंदू जमादार 1977 के साथ अपने निर्देशन की शुरुआत की, जो दादा कोंडके की बेहद सफल लोकप्रिय मराठी कॉमेडी पांडु हवलदार 1975 की रीमेक थी। हालांकि यह कुमार की 1977 की द्विभाषी हिंदी गुजराती फिल्म जन्म जन्म ना साथ गुजराती फिर फिर जन्म लेंगे हम हिंदी थी, जिसे ताहिर हुसैन ने निर्मित किया था, जिसे पहली बार पहचान मिली थी। अपनी सफलता के बाद कुमार ने इन वर्षों में 18 सफल गुजराती फिल्मों का निर्देशन किया है। कुमार ने फिर अपनी दूसरी हिंदी परियोजना अनोखा बंधन उन्नीस सौ बयासी बनाई है। इसके बाद उन्होंने धर्मेंद्र, जितेंद्र और अनिल कपूर, मीनाक्षी शेषाद्री और शबाना आजमी, माधुरी दीक्षित और शत्रुघ्न सिन्हा, महमूद और फिरोज खान जैसे अभिनेताओं के साथ फिल्मों का निर्देशन किया है। इसके बाद कुमार की blockbuster golden jubilee hit market dam तक उन्नीस सौ सतासी आई, जिसमें राजकुमार गोविंदा और फराह ने अभिनय किया है। 1990 के दशक में जंगबाज, नफरत की आंखें और बंदूक टू बैक फिल्मों की एक श्रृंखला का अनुसरण किया गया है। 1990 के दशक में उन्होंने राजकुमार और नाना पाटेकर अभिनीत तिरंगा उन्नीस सौ बानवे जैसी व्यावसायिक रूप से सफल फिल्में बनाई है। इसके बाद बम्बई दंगे पर आधारित क्रांतिवीर उन्नीस का अनुसरण किया है। क्रांतिवीर बॉक्स ऑफिस पर हिट रही, जिसमें नाना पाटेकर ने अपने प्रदर्शन के लिए राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार जीता है और कुमार ने तब ABCL की पहली फिल्म मृत्युदाता उन्नीस सौ सत्तानवे का निर्देशन किया, जो पाँच साल बाद अमिताभ बच्चन की वापसी वाली फिल्म थी, लेकिन यह बॉक्स ऑफिस पर असफल रही। उन्होंने कोहराम 1999 में नाना पाटेकर और अमिताभ बच्चन को एक साथ लाया। हालांकि यह व्यावसायिक रूप से भी असफल रही, लेकिन इसे इसके प्रमुख अभिनेताओं के प्रदर्शन के लिए याद किया जाता है। इसके बाद उन्होंने कितने दूर कितने पास 2002 बनाई, जिसने अच्छा प्रदर्शन किया। उनकी अगली फिल्म जागो 2004 में एक व्यावसायिक जीवन की घटना पर आधारित थी और भारत में बलात्कार के बारे में जागरूकता बढ़ाने वाली पहली फिल्म में से एक थी। उनकी आखिरी फिल्म क्रांतिवीर द रिवोल्यूशन थी। 2010 में उनकी बेटी जहान बलोच ने मुख्य भूमिका निभाई और क्रांतिवीर की अगली कड़ी थी। उन्होंने अपनी कुछ फिल्में जैसे तिरंगा, क्रांतिवीर, कोहराम और जागो का निर्माण भी किया है। फिल्म परियोजनाओं पर कुमार के साथ काम करने और सहयोग करने वाले अन्य अभिनेताओं में डिम्पल कपाड़िया, नसीरुद्दीन शाह, अक्षय कुमार, रवीना टंडन और करिश्मा कपूर जैसी हस्तियां शामिल हैं। अगर हम इनके निजी जीवन और परिवार की बात करें तो कुमार जामनगर में मेहुल सिनेमैक्स चलाते हैं, जो उनकी production company Mehul entertainment private limited के स्वामित्व में है। उनके भाई हुसैन बलूच गुजराती सिनेमा में एक फिल्म निर्देशक हैं और उन्होंने कुमार के साथ उनकी कई फिल्मों में भी काम किया है। कुमार की बेटी जहान बलोच क्रांति का क्रांतिवीर की अगली कड़ी क्रांतिवीर द रेवोल्यूशन 2010 में मुख्य भूमिका में दिखाई दी। वो पहले उनकी फिल्मों में एक बाल अभिनेत्री के रूप में दिखाई दी थी। अपने सेफ पति के साथ प्रिंस एडवर्ड आइलैंड में रहने के बाद अब एक फिल्म निर्माता के रूप में काम करते हुए एक बेकरी चलाती हैं।